Welcome back dear friends again, good evening everyone and I hope कि आप इस लेक्चर के लिए भी अच्छे तरीके से प्रिपेयर होंगे। जिस तरीके से आप मॉर्निंग के अंदर आपने एक शानदार तरीके से अपना कोऑपरेशन दिखाया था, जिसके अंदर हमने Present Perfect Tense को देखा था। डियर फ्रेंड, मॉर्निंग की वीडियो के अंदर मैंने आपको सभी को बताया था कि आज आपकी इवनिंग पाँच बजे भी लेक्चर होगी, यानी क्लास होगी, जिसके अंदर हम एक ही लेक्चर के अंदर पूरे नरेशन को ख़त्म करेंगे। और डेफिनेटली डियर फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि नरेशन एक लेक्चर के अंदर ख़त्म नहीं हो सकता, एक बार आज आप इस वीडियो को अच्छे तरीके से, इस लेक्चर को अच्छे तरीके से अटेंड करें, उसके बाद आप मुझे बताना कि सर सच में क्या एक, आ, आ, वीडियो के अंदर या एक लेक्चर के अंदर हमने नरेशन ख़त्म करा या नहीं करा। डियर फ्रेंड, मैं आपको बता रहा हूं कि ये आज के रूल आपको ऐसे ट्रिकी वे से मैं आपको बताने वाला हूं, अच्छे तरीके से ध्यान से आप नरेशन को समझना। उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि अगली जो वीडियो होगी जिसके अंदर मैं आपके नरेशन के ऊपर कुछ एक्सरसाइज लाऊंगा, जो कल की वीडियो होगी, तो उसके अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से आपके, यानी अभी जो इंस्पेक्टर का पेपर हुआ था उसके अंदर यानी इसी ट्रिकी वे से भी आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं और वो आंसर भी आपको मैं बताऊंगा। इसके अंदर आप सभी के लिए एक्सरसाइज भी है, उसके साथ साथ आंसर भी मैंने खुद ही दिए हैं कुछ जगहों पे और कुछ आपके लिए भी हैं, ताकि आपको ये नरेशन एक अच्छे तरीके से समझ आ जाए, ताकि आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करें और जनरली हम अगर आज कल फोकस जो कर रहे हैं वो हम Finance Accounts Assistant पे फोकस करें। डियर फ्रेंड, मैं आपको ये श्योरिटी देता हूँ, अगर आपने सही पेशेंस के साथ, पूरे फोकस के साथ अगर ये लेक्चर आज की अटेंड करी, यानी जो एक घंटा, ये एक घंटा पंद्रह मिनट तक भी हो सकती है, तो उसके अंदर आपको सभी नरेशन के रिलेटेड डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। थोड़ी सी मेहनत आपको करनी है डियर फ्रेंड्स, थोड़ी मेरे को करनी है, और हम दोनों की मेहनत की कॉम्बिनेशन से ही हम अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं। So dear friends, without delay let's get going और with our first, uh, uh, lecture of narration. Dear friend, हर, हर, हर वीडियो में, हर लेक्चर के अंदर मैं हमेशा हर, uh, स्टूडेंट को मोटिवेशन देता हूँ। और डियर फ्रेंड, पिछले पाँच साल के अनुभव के साथ मेरा ये मानना है कि हर किसी को मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, लेकिन डियर फ्रेंड मैं आपको ये बात बता दूं, आप ही अपने लिए सबसे ज़्यादा मोटिवेशन खुद हैं, क्योंकि आपकी प्रॉब्लम्स ही आपकी सबसे ज़्यादा इंस्पायर करती है, मोटिवेट करती है और आपको कुछ करने के लिए मजबूर करती है। इसीलिए you don't need to search any motivation within anybody else, you have your own motivation within you. Just you need to recognise, you need to identify your motivation and you need to work hard for your dream so that you can fulfil your dream and you can just, uh, uh, put your life in a comfortable, comfortable zone. So dear friends, आज की भी यहाँ पे एक अच्छी लाइन लिखी गई है कि अगर आप चाहते हैं ना कि अगर आपकी सोसाइटी आपको इज्जत से देखे या लोग आपको इज्जत से देखें, सो डियर फ्रेंड्स आप क्या सोचते हैं, क्या इज्जत ऐसे ही मिल जाती है क्या? डियर फ्रेंड्स, इज्जत कमाई जाती है, मांगी नहीं जाती है। Respect is commanded not a demanded. इसीलिए इस बात को आप फोकस रखें। और मैं तो अपने स्टडी टेबल के आगे तो मैंने ये तो टैग लगा के रखा है कि respect is commanded not a demanded, इज्जत कमाई जाती है, मांगी नहीं जाती है।
सो, आपका यहाँ से लेक्चर अब मेन शुरू होता है और डियर फ्रेंड आई होप कि आप सभी अच्छे तरीके से यहाँ पे क्या करेंगे, फोकस करेंगे। डियर फ्रेंड सबसे पहले बात करते हैं ये नरेशन होता क्या है, ये कौन सी ऐसी बला है जिसको हम अभी तक अच्छे तरीके से समझ नहीं पाए। लेकिन आज की वीडियो के, अ, लेक्चर को अटेंड करने के बाद डेफिनेटली आपकी ये कंफ्यूजन हमेशा हमेशा के लिए क्लियर होने वाली है। डियर फ्रेंड जिसको आप कहते हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नरेशन या नरेशन जिसको आप कहते हैं, उसको एक दूसरे नाम से हम रिपोर्टेड स्पीच भी कहते हैं। यानी इसके अंदर क्या होता है, आप देखो यहाँ पे एक बात को समझें, इसके अंदर क्या होता है कि जो स्पीकर जो होता है, जो बोल रहा होता है, उसके वर्ड्स को हम क्या कहते हैं, नरेशन कहते हैं। या नरेशन को एक दूसरे नाम से अगर आप देखें तो उसको स्पीच भी कहा जाता है। जी हाँ डियर फ्रेंड, नरेशन को ही स्पीच कहा जाता है, जिसके अंदर हम रिपोर्टेड स्पीच की बात करते हैं। इसके वीडियो के अंदर और इस लेक्चर के अंदर मैं आपको पूरा का पूरा आपका कंसेप्ट, वो टाइम के रिलेटेड हो, टेंस के रिलेटेड हो या कोई भी दूसरा जनरल रूल क्यों ना हो, वो सभी मैं आपके क्या करने वाला हूँ, क्लियर करने वाला हूँ। सो डियर फ्रेंड, अगर मैं आपको बात करूँ नरेशन को डिफाइन करें, सबसे पहले एक आइडिया मिलना चाहिए। देखो वो डेफिनेशन के ऊपर नहीं जाना है आपको, आप एक रियल लाइफ से हर एक टॉपिक को अगर क्या करेंगे, अटैच करेंगे, कनेक्ट करेंगे, तो डेफिनेट डियर फ्रेंड एक बुक से ज़्यादा अच्छे तरीके से और एक फास्ट वे में आपको समझ आएगी। यानी नरेशन का मतलब क्या है, व्हाटएवर वी स्पीक और टॉक इज कॉल्ड नरेशन और स्पीच। यानी जो भी हम बात करते हैं या किसी की स्पीच सुनते हैं या कोई स्पीच देता है तो वो क्या होता है, वो नरेशन होता है, जिसको हम स्पीच भी कहते हैं। डियर फ्रेंड, नरेशन को एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है जिसको हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। अब ये रिपोर्टेड स्पीच क्या बला है, इसके बारे में भी हम देखने वाले हैं, क्योंकि रिपोर्टेड स्पीच के अंदर रिपोर्टर का ज़्यादा योगदान रहता है, रिपोर्टिंग वर्ब की ज़्यादा पार्टिसिपेशन रहता है, रिपोर्टेड स्पीच होता है, वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच होता है। डियर फ्रेंड, नरेशन को पढ़ने से पहले हमें यह बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि हम रिपोर्टर के बारे में पता करें, रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, रिपोर्टेड स्पीच क्या है, वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच क्या है। तो क्योंकि अगर एक सेंटेंस के अंदर ये सभी यूज होंगी तभी आपका एक नरेशन यानी डायरेक्ट नरेशन से आप इनडायरेक्ट नरेशन के अंदर उसको कन्वर्जन कर पाएंगे, उसको कन्वर्ट कर पाएंगे। सो डियर फ्रेंड, सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर जनरल ओवरव्यू के अंदर बात करें तो नरेशन को या स्पीच को दो तरीके से डिवाइड किया गया है, यानी दो इसके पार्ट होते हैं। एक तो होता है डायरेक्ट स्पीच, जिसको आप डायरेक्ट नरेशन भी कहते हैं, जिसके अंदर आपको मैं बात करूं कि जो स्पीकर वर्ड बोलता है हूबहू उसी वर्ड को हम क्या करते हैं, उसको इन्वर्टेड कॉमास के अंदर रखते हैं और उसके बाद रूल के मुताबिक हम उसको इनडायरेक्ट नरेशन के अंदर कन्वर्ट करते हैं। अब इनडायरेक्ट नरेशन क्या होता है, जिसको आप इनडायरेक्ट स्पीच भी कहते हैं। देखो इनडायरेक्ट नरेशन का मतलब होता है कि जब एक स्पीकर जो अपने वर्ड्स को बता रहा है या व्यक्त कर रहा है तो उन्हें हम क्या कहते हैं, इनडायरेक्ट नरेशन कहते हैं। अब किस तरीके से मैं बात करेंगे उसके बारे में भी डेफिनेशन देखेंगे कि डायरेक्ट नरेशन क्या होता है, इनडायरेक्ट नरेशन क्या होता है। देखो डियर फ्रेंड, यहाँ पे अगर मैं बात करें टाइप्स ऑफ नरेशन की बात हो रही है यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे मैं एक एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और डियर फ्रेंड आई होप कि आप सभी इस एग्जांपल से समझने की कोशिश करेंगे।
देखो डियर फ्रेंड, यहाँ पे डायरेक्ट नरेशन और डायरेक्ट स्पीच की बात हो रही है। एक एग्जांपल आप देख लें, he says to me I am learning English, यानी वह लड़का मुझे कहता है कि मैं इंग्लिश सीख रहा हूँ। He says to me I am learning English. तो ये यहाँ पे जब भी आपको कोई ऐसा सेंटेंस दिखे या एग्जाम के अंदर ही आपको कोई ऐसा सेंटेंस पूछा जाए जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर बा-, बंद हो, अब ये इन्वर्टेड कॉमास के अंदर क्या बंद रहता है वो भी मैं आपकी बात बताने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ पे अगर इस तरीके से कोई भी सेंटेंस आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाता है तो वहाँ पे आपको एक आइडिया मिलना चाहिए कि ये किसकी बात हो रही है, डायरेक्ट नरेशन की बात हो रही है। डियर फ्रेंड, आप जस्ट ये ओवरव्यू करें, आपको मैं डायरेक्ट एक इतने अच्छे तरीके से समझाने वाला हूँ। एक छोटा सा अगर 2% भी आपको यहाँ से आइडिया मिल रहा है कि आप किसी सेंटेंस को पहचान पाते हैं कि ये डायरेक्ट नरेशन है या इनडायरेक्ट नरेशन है, तो अभी तक ये भी अपने आप में एक बड़ी, बड़ी बात है। उसके बाद अगर बात करें हम इनडायरेक्ट नरेशन की बात करें, यानी जिसको हम इनडायरेक्ट स्पीच भी कहते हैं, तो इसके अंदर देखो यहाँ पे उसी सेंटेंस को मैंने यहाँ पे कन्वर्ट करा है। ये कैसे कन्वर्ट करा है, यहाँ पे आपको ये नहीं सोचना है कि सर ने यहाँ पे इस सेंटेंस को किस रूल से कन्वर्ट करा है, बस आपको ये फोकस करना है कि आपको सिर्फ यहाँ पे सेंटेंस को पहचानना है कि ये डायरेक्ट नरेशन कौन सा है और इनडायरेक्ट नरेशन कौन सा है। तो देखो he tells me that he is learning English. अब देखो वहां पे I am learning English था, ही is learning English हो गया। यहाँ पे किस तरीके से हुआ डियर फ्रेंड, आपको मैं बहुत ही शानदार तरीके से ये क्लियर करने वाला हूं और ये मैं गारंटी लेता हूं कि आज की वीडियो, आज की लेक्चर अटेंड करने के बाद वीक से वीक स्टूडेंट और स्मार्ट से स्मार्ट स्टूडेंट की सभी डाउट्स, सभी कंफ्यूजन क्लियर होने वाली हैं। उसके बाद आप किसी भी एग्जाम के अंदर का कोई भी क्वेश्चन उठा के ले लें और इन्हीं ट्रिक से अगर आप सॉल्व करेंगे 110% आप उस क्वेश्चन को अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाएंगे डियर फ्रेंड, अच्छे तरीके से उसका सही आंसर, राइट आंसर लिख पाएंगे डियर फ्रेंड। अब देखो यहाँ पे टाइप्स ऑफ डायरेक्ट नरेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे आपके अंदर देखो, यहाँ पे जब आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की बात करते हैं तो देखो यहाँ पे उसके अंदर आपको रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच का बहुत ज्यादा योगदान मिलता है डियर फ्रेंड्स। अब देखते हैं सर इसके अंदर रिपोर्टिंग वर्ब क्या है और रिपोर्टेड स्पीच क्या है। देखो रिपोर्टेड वर्ब क्या होता है, ऐसे वर्ड्स यानी ऐसे सेंटेंस के अंदर ऐसे वर्ड्स जो इन्वर्टेड कॉमास के बाहर लिखे जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। रिपोर्टेड नहीं, रिपोर्टिंग वर्ब क्या होता है, ऐसे सेंटेंस जो इन्वर्टेड कॉमास के बाहर लिखे जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, यानी जो एक स्पीकर के द्वारा यूज किए जाते हैं। जैसे यहाँ पे था ना ही सेज टू मी, तो ही यहाँ पे एक स्पीकर था, ही सेज टू मी, तो यानी जो इन्वर्टेड कॉमास के बाहर जो वर्ड यूज किए जाते हैं वो किसके अंदर आते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर आते हैं। और उसका अगर बात करें हम यहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच, आप देखो यहाँ पे ही सेज टू मी को हमने क्या कहा, रिपोर्टिंग स्पीच का। लेकिन अगर आप बात करते हैं I am learning English, तो ये किसके अंदर आता है, रिपोर्टेड स्पीच के अंदर आता है। रिपोर्टर का मतलब होता है रिपोर्ट करना, और जब एक रिपोर्टर रिपोर्ट करता है उसकी रिपोर्ट को जो वक्ता के, जो स्पीकर के जो अपने वर्ड्स होते हैं उन्हें हम किसको कहते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। और जिसके बारे में वो बात करता है जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर रहते हैं डियर फ्रेंड, उनको हम क्या कहते हैं, रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। और आपको मैंने यहाँ पे अच्छे तरीके से ये कंफ्यूजन आपकी क्लियर कर दी।
उसके बाद यहाँ पे देखो मैं आपको और अच्छे तरीके से यहाँ पे एक ब्रीफली तरीके से बताता हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। डियर फ्रेंड, बेसिक से लेके हाई लेवल तक समझना जरूरी रहता है, क्योंकि अगर आपकी बेसिक क्लियर है तभी डेफिनेटली आप किसी सेंटेंस को पहचान पाएंगे और उसका सही आंसर दे पाएंगे। अब देखो यहाँ पे एक रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर और रिपोर्टेड स्पीच के अंदर एक रिपोर्टर का काम रहता है जो रिपोर्ट करता है। उसके बाद रिपोर्टिंग वर्ब क्या होता है, मैंने आपको बताया कि ऐसे वर्ब, ऐसी एक्शन, ऐसे वर्ड्स जो एक रिपोर्टर के द्वारा यूज किए जाते हैं उसे आप रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। यानी ऐसे वर्ब जो एक रिपोर्टर के द्वारा यूज किए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। उसके बाद जो सेंटेंस इन्वर्टेड कॉमास के अंदर बताए हुए होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। लेकिन डियर फ्रेंड इसके अंदर एक दूसरा होता है वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच, यानी इन्वर्टेड कॉमास के अंदर कौन सी ऐसी मेन वर्ब है जो उस रिपोर्टेड स्पीच को बता रही है। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक एग्जांपल आपको दूंगा नीचे, उससे आप पूरा समझ पाएंगे। अब देखो the verb which is used in reported speech, ऐसी वर्ब जो रिपोर्टेड स्पीच के अंदर यानी इन्वर्टेड कॉमास के अंदर यूज हो रही है उसे आप वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। आई होप डियर फ्रेंड आपको reporting verb, reported speech, verb of reported speech क्या होती है इसके बारे में अच्छे तरीके से कंसेप्ट मिल गया होगा। अब देखो यहाँ पे इस एग्जाम्पल को हम सही तरीके से समझते हैं और उसके बाद ये जो बेसिक रूल है इसके बारे में हम समझने की कोशिश करते हैं। ही सेड टू मी, ये यहाँ पे क्या एक रिपोर्टिंग वर्ब है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ही क्या है, एक रिपोर्टर की तरह काम कर रहा है। तो डियर फ्रेंड जब भी किसी सेंटेंस के शुरू में ही सेड टू मी हो, ही सेज टू मी हो या कोई दूसरी कंडीशन क्या ना हो, तो वो वहाँ पे आपके लिए एक रिपोर्टिंग वर्ब की तरह काम करता है। उसके बाद I am going to Goa, देखो यहाँ पे he said to me I am going to Goa, आप इस एग्जाम्पल को अच्छे तरीके से देखें। आप देखो he said to me I am going to Goa, तो ही सेड टू मी आपने यहाँ पे इसको क्या डिक्लेयर करा, ये रिपोर्टिंग वर्ब है। I am going to, I am going to Goa, ये यहाँ पे आपकी रिपोर्टेड स्पीच है। डियर फ्रेंड रिपोर्टेड स्पीच के अंदर वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच होती है। यहाँ पे गोइंग जो है ये क्या है, वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच है, क्योंकि गो होता तब भी ये होती और गोइंग है तो ये एक प्रोसेस को बता रही है, एक एक्शन किस तरीके से हो रहा है, एक काम किस तरीके से हो रहा है उसको बता रही है, इसीलिए ये यहाँ पे क्या है, वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच, यानी रिपोर्टेड स्पीच की ये क्या है, एक वर्ब है। उसके बाद यहाँ पे बात करें डायरेक्ट से इनडायरेक्ट के अंदर कैसे कन्वर्ट करना। देखो यहाँ पे he said to me I am going to Goa. Dear friend ये आपको यहाँ पे भी रूल की कोई चिंता नहीं करनी है क्योंकि ट्रिकी वैसे आप समझने वाले हैं। पांच पार्ट के अंदर मैं आपको समझाने वाला हूँ और सारे के सारे पार्ट आज इस लेक्चर के अंदर ही हम अटेंड करने वाले हैं, फिनिश करने वाले हैं। He said to me I am going to Goa. देखो आप ये तो डायरेक्ट के अंदर है। अब यहाँ पे एग्जाम के अंदर इस तरीके से क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं या एक लंबा क्वेश्चन बना के दिया जाता है जिसके अंदर आपको सब इनके रूल अच्छे तरीके से जानकर और अच्छे एक आंसर को वहाँ पे देना होता है, तभी जाके आपके अच्छे, अ, नंबर आ सकते हैं इंग्लिश पोर्शन के अंदर। तो देखो he said to me I am going to Goa, अगर इसका इनडायरेक्ट बनाए, आप में से बहुत ज़्यादा लोगों को नरेशन आते भी हैं, तो ही told me that he was going to Goa. देखो यहाँ पे रिपोर्ट किसके अंदर थी, पास्ट के अंदर थी, रिपोर्टिंग वर्ब ये पास्ट के अंदर थी, रिपोर्ट एक पास्ट के अंदर थी।
तो तभी हमने रिपोर्टेड स्पीच को भी यहाँ पे प्रेजेंट से किसके अंदर कन्वर्ट करा, पास्ट के अंदर कन्वर्ट करा। ये कैसे होता है? इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर हम कौन-कौन से यूज़ करते हैं ऐसे वर्ड्स जो इन्वर्टेड कॉमास को रिप्लेस करते हैं, बहुत ही मज़ेदार तरीके से बताने वाला हूँ, लेकिन थोड़ा सा पहले बेसिक, बेसिक हम क्लियर कर देते हैं। एक बार मुझे चैट बॉक्स के अंदर बताएँ क्या आप सभी को मेरी बात सही तरीके से समझ आ रही है या नहीं आ रही है। एक बार डियर फ्रेंड्स जल्दी करें, एक बार बताएँ ताकि हम अपनी वीडियो को फिनिश कर पाएँ, अपनी लेक्चर को अच्छे तरीके से फिनिश कर पाएँ। Thank you very much. आप देखो यहाँ पे डियर फ्रेंड एक ये रूल रहता है जो आप सभी को समझना बहुत ही जरूरी है। डियर फ्रेंड अगर आपको ये रूल समझ आ गया तो समझो आपको नरेशन आ गई। जी हाँ, मैं आपको सही बोल रहा हूँ और आपने सही सुना कि अगर आपको ये रूल समझ आ गया तो आपको पूरे के पूरे नरेशन आपके क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। डियर फ्रेंड इस रूल को हम कहते हैं सन रूल कहते हैं। अब यहाँ पे सन लड़के वाला सन नहीं बात करें या एस यू एन सूरज वाले सन की बात नहीं करें, यहाँ पे नरेशन वाले सन की बात करें, एस ओ एन। तो देखो यहाँ पे एस को मैंने यहाँ पे वन, अ, नंबर दिया है, ओ को मैंने यहाँ पे टू नंबर दिया है और एन को मैंने यहाँ पे तीन नंबर दिया है। डियर फ्रेंड इसका मतलब यह है एस यहाँ पे फर्स्ट पर्सन, ओ यानी जो टू है ये यहाँ पे सेकंड पर्सन को इंडिकेट करता है और ये थ्री जो है ये थर्ड पर्सन को इंडिकेट करता है। अब एस यहाँ पे स्टैंड सब्जेक्ट के लिए कर रहा है, ओ यहाँ पे स्टैंड ऑब्जेक्ट के लिए कर रहा है और यहाँ पे एन स्टैंड यहाँ पे किसके लिए कर रहा है, नो चेंज के लिए ये बात कर रहा है। अब किस तरीके से इस सन के रूल को अप्लाई करोगे, हर एक पार्ट के अंदर मैं इसको दोबारा से बताऊंगा ताकि आपकी लास्ट तक इस लेक्चर के कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। देखो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन, जब भी आप नरेशन की बात करते हैं डियर फ्रेंड, नरेशन के अंदर अगर बात अगर करें तो वहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नरेशन की बात होती है और उसी के अंदर से क्वेश्चन आपको पूछे भी जाते हैं, यानी किसी भी एग्जाम के अंदर वो स्कूल लेवल का हो, कॉम्पिटिटिव लेवल का हो, तो उस तरीके से ही यहाँ पे पूछा जाता है। लेकिन कभी भी अगर आपके डायरेक्ट स्पीच के अंदर या डायरेक्ट नरेशन के अंदर वहाँ पे आप फर्स्ट पर्सन की बात हो, आई वी की बात हो, किसके अंदर, रिपोर्टेड स्पीच के अंदर अगर वहां पे बात हो फर्स्ट पर्सन की, आई और वी की, तो वहां पे जो सब्जेक्ट होगा इनडायरेक्ट नरेशन के अंदर वह अकॉर्डिंग टू किसके चेंज होगा, सब्जेक्ट, यानी अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट वहां पे यूज हो रहा है उसके अकॉर्डिंग वहां पे हम चेंज करेंगे। सेकंड पर्सन हमेशा एक नरेशन के अंदर, यानी डायरेक्ट के अंदर अगर सेकंड पर्सन you की बात हो वो हमेशा अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट चेंज होता है। और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट कैसे होता है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। उसी तरीके से यहाँ पे अगर आप बात करें, ही की बात करें, शी की बात करें, इट की बात करें, नेम की बात करें, तो इनके अंदर हम कोई भी चेंज नहीं कर सकते। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, इनके अंदर हम कोई भी चेंज नहीं कर सकते। ये रूल मैं आपको बताने वाला हूँ। एक बार इसको अगर आप लिख रहे हैं तो लिख दें, उसके बाद आपको इन रूल्स के साथ अच्छे तरीके से मैं आपको समझाने वाला हूँ कि किस तरीके से सन रूल का इंप्लीमेंटेशन हम अपने नरेशन के अंदर करते हैं। उसके बाद डियर फ्रेंड आपको ये टेबल भी एक अच्छे तरीके से याद रखना है और अच्छे तरीके से इसके आपको नोट्स यानी बना लेना है ताकि आप जब भी नरेशन को पढ़ें तो आपको इस टेबल को अच्छे तरीके से बात करें। डियर फ्रेंड यहाँ पे टेबल की बात इसलिए की जा रही है क्योंकि यहाँ पे कुछ केसेस होते हैं जिसके अंदर हम बात करते हैं, नॉमिनेटिव केस की बात करते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्टिव केस की बात करते हैं, उसके बाद पॉजिटिव केस की बात करते हैं। डियर फ्रेंड, यहाँ पे इन बातों को भी जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। देखो, डायरेक्ट नरेशन को मतलब होता है एक्चुअल वर्ड्स ऑफ स्पीकर, जो एक्चुअल वर्ड होते हैं स्पीकर के उन्हें हम क्या कहते हैं, डायरेक्ट नरेशन कहते हैं। और जो वर्ड स्पीकर के द्वारा कहे गए होते हैं और वो किसी के द्वारा हम सुन रहे हैं उसको हम इनडायरेक्ट नरेशन कहते हैं। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पे नॉमिनेटिव केस, ऑब्जेक्टिव केस और पॉजिटिव केस को जानना बहुत ही ज़रूरी है। और आपको पता होगा कि नॉमिनेटिव केस के अंदर कौन-कौन से आते हैं। अगर हम नॉमिनेटिव केस की बात करते हैं डियर फ्रेंड, तो नॉमिनेटिव केस के अंदर आप बात करते हैं आई की बात करते हैं, वी की बात करते हैं, यू की बात करते हैं। उसके बाद आप बात करें, नहीं देखो आई और वी ये first person, second person, third person के मुताबिक बोल रहा हूँ। आई और we first person के अंदर आ जाते हैं। नॉमिनेटिव में सेकंड पर्सन के अंदर यू आ जाता है, यानी ही, she, it, name, दे। यानी जिस तरीके से आप यहाँ पे किसकी बात करते हैं, थर्ड पर्सन की बात करते हैं, फर्स्ट पर्सन की बात करते हैं, सेकंड पर्सन की बात करते हैं, तो वो आपके नॉमिनेटिव केस के अंदर आता है। अगर आप बात करें ऑब्जेक्टिव केस की बात करें डियर फ्रेंड, अगर हम बोलते हैं ना I am going to Goa, इस तरीके से हम बात कर रहे हैं, मैं बोलूँगा आई एम स्टडिंग, क्या बोलेंगे, I am studying, I am studying English. तो अगर आपका इसका पैसिव बनाना होता तो आप क्या बोलो, English is being studied by me. तो यहाँ पे मी क्या आता है, एक ऑब्जेक्ट को बताता है, इसीलिए इसको ऑब्जेक्टिव केस के अंदर रखा जाता है। यानी यहाँ पे मी, यहाँ पे क्या एक ऑब्जेक्टिव केस की तरह है, तो मी आ गया, अस आ गया, यू आ गया, हिम आ गया, हर आ गया, इट आ गया, देम आ गया, या किसी का नाम आ गया, तो ये सभी किसके अंदर आते हैं, ऑब्जेक्टिव केस के अंदर आते हैं। उसके बाद अगर बात करें हम पॉजिटिव केस की बात करें, तो ये यहाँ पे देखो पॉजिटिव केस किसको बताता है, जब भी कोई चीज आपकी होती है, यानी ये पॉजिटिव केस किसको बताता है, ऑनरशिप को बात, बारे में बात करता है। यानी पॉजिटिव केस का मतलब ये है कि आपके पास, जैसे मैं आप बोलोगे sir I have five pens, या this pen is mine sir, this is ours house sir, ये हमारा घर है, this is yours pen sir, ये आपका पेन है। तो इस तरीके से ये यहाँ पे पॉजिटिव केस के अंदर आता है, जिसके अंदर आप माई की बात करते हैं, ओवर की बात करते हैं, या फिर ओवर्स की बात करते हैं, माइन की बात करते हैं, यू की बात करते हैं, यूअर्स की बात करते हैं, हिज की बात करते हैं, हर की बात करते हैं, या यहाँ पे हर्स की भी बात की जाती है, एच ई आर एस, एक बार लिखते हैं आप उसको भी। उसके बाद इट्स की बात करते हैं, और उसके बाद हम नेम की बात करते हैं, जैसा नाम हो उसके नेम की बात करते हैं। उसके बाद दियर्स की बात करते हैं। देखो यहाँ पे जो यहाँ पे मैंने एप्स्ट्रॉफी लगाया ना, ये एप्स्ट्रॉफी टाइपिंग में थोड़ी सी गलती हो गई है, तो उसको, उसको आप थोड़ा सा करेक्ट कर दें, ये एप्स्ट्रॉफी को हटा दें, ये दियर्स के साथ एस का यूज़ करें आप। I hope dear friend ये इंपॉर्टेंट टेबल भी आपको समझ आ गया, ये आपको बना लेना और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब डियर फ्रेंड सभी इन रूल्स का इंप्लीमेंटेशन करते हैं पार्ट फर्स्ट के साथ, और पार्ट फर्स्ट के अंदर मैं आपको बहुत ही ज़्यादा टेंसेस के मुताबिक पढ़ाने वाला हूं। एक आइडिया भी मिल जाएगा कि किस तरीके से अगर आपको एग्जाम के अंदर ऐसे सेंटेंस पूछे जाते हैं, आपको सेंटेंस को पहचानना है और इन ट्रिक्स का यूज़ करना है।
डियर फ्रेंड, आप सभी के सामने पार्ट फर्स्ट मैंने आपको यहाँ पे लाया। देखो यहाँ पे सबसे पहले कंफ्यूजन है सर कि किस तरीके से हम डायरेक्ट नरेशन को इनडायरेक्ट के अंदर, अ, कन्वर्ट करें, तो ट्रिक मैंने आपके पास लाई है। जब भी कभी की कोई सेंटेंस आपके अंदर एफर्मेटिव सेंटेंस हो, यानी कोई पॉजिटिव सेंटेंस हो या फिर कोई नेगेटिव सेंटेंस हो, यानी एक पॉजिटिव सेंटेंस की बात हो रही है यहाँ पे और एक नेगेटिव सेंटेंस की बात हो रही है, इसका मतलब अगर टेंस के अंदर कोई भी टेंस ले ले, यानी फ्यूचर ले लें, पास्ट ले लें, प्रेजेंट ले लें, उसके अंदर अगर कोई भी एफर्मेटिव है, नेगेटिव है, इनकी बात हो रही हो तो आप इस रूल की बात करते हैं, इस ट्रिक की बात करते हैं। देखो अगर वहां पे किसी भी सेंटेंस के अंदर अगर डायरेक्ट के अंदर सेज टू लिखा है, अगर आप उसका इनडायरेक्ट बनाएंगे डियर फ्रेंड वो टेल्स के अंदर कन्वर्ट होगा। और अगर यहाँ पे अगर, अ, सेज टू अगर थर्ड पर्सन के साथ लग रहा है तभी होगा, अगर आई से टू आएगा, आई सेज नहीं आता, ये भी आपको मैं बताने वाला हूँ। उसके बाद जो इन्वर्टेड कॉमास होंगे कौन सी कंडीशन के अंदर, only and only we are talking about the condition of affirmative sentence and we are talking about also the condition of negative sentence, dear friends, and you don't need to apply this rule in another tenses. आपको दूसरे टेंसेस के अंदर इस रूल को अप्लाई नहीं करना है। ओनली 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 कब करना है, जब आपके पास कोई एक सेंटेंस किसके अंदर कंडीशन के अंदर है, एफर्मेटिव कंडीशन के अंदर है या फिर वो नेगेटिव कंडीशन के अंदर है, तभी आपको ये ट्रिक यूज करनी है। यहाँ पे सेज टू को आप टेल्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे, इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर आप उसको दैट के अंदर कन्वर्ट करेंगे। और एक मैं आपको खास बात यह बता दूं, डायरेक्ट के अंदर कोई यानी डायरेक्ट नरेशन के अंदर किसी भी सब्जेक्ट की बात हो सकती है, लेकिन डियर फ्रेंड अगर जब आप इनडायरेक्ट नरेशन की बात करते हैं तो इनडायरेक्ट नरेशन के अंदर आप सबसे ज़्यादा किसकी बात करते हैं, ओनली एंड ओनली आप तीन सब्जेक्ट की बात करते हैं, ही की बात करते हैं, शी की बात करते हैं और दे की बात करते हैं। इसके अलावा आप किसी भी दूसरे सब्जेक्ट का यूज़ नहीं कर सकते। ये बात आपको अपने माइंड में हमेशा रखनी है जब भी आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नरेशन की बात करें या नरेशन की बात करें, रिपोर्टेड स्पीच की बात करें। तो एक बार अगर I hope कि आपने ये ट्रिक लिख ली। अब देखो कुछ सेंटेंस देखते हैं किस तरीके से यहाँ पे इनकी कन्वर्जन की जाती है। डियर फ्रेंड अगर कभी भी एग्जाम के अंदर आपको ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएं तो उसके अंदर आपको घबराना नहीं है, आपको अच्छे तरीके से इसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है। मैं आपके लिए इसके ऊपर टेस्ट सीरीज भी लाऊंगा, यानी जो बहुत ही एक बार हम पहले टॉपिक को फिनिश कर देते हैं, उसके बाद जैसे ही हम दस पंद्रह दिन के अंदर हम अपने टॉपिक्स को फिनिश करेंगे, उसके बाद हर एक टॉपिक की मैं आपके लिए टेस्ट सीरीज लाऊंगा, ताकि आप एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी अपने आप को अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर पाएँ और आप सभी की रिवीजन भी हो जाएगी। तो देखो यहाँ पे डियर फ्रेंड सेज टू को मैंने ये रूल बताया। अब देखो एग्जाम्पल देखते हैं। देखो यहाँ पे आप सभी के लिए एग्जाम्पल है। यहाँ पे डायरेक्ट की अगर बात करें, Suraj says to her I am going to participate in competition, यानी सूरज उस लड़की को कहता है कि मैं पार्टिसिपेट करने वाला हूं प्र-, प्रतियोगिता के अंदर, कंपटीशन के अंदर मैं पार्टिसिपेट करने वाला हूं। अब यहाँ पे सूरज क्या है, एक सब्जेक्ट है, ये यहाँ पे सब्जेक्ट है जिसके लिए हम क्या यूज करेंगे, ही यूज करेंगे। देखो वहां पे सन रूल की भी बात हो रही है, इस बात को भी याद रखें। मैंने वहां पे कहा था अगर किसी सेंटेंस के अंदर, यानी अगर वहां पे फर्स्ट पर्सन की बात हो रही है तो वो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, जो रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर जो सब्जेक्ट होगा उसके मुताबिक ही वहां पे चेंज होगा।
यहाँ पे हर क्या एक ऑब्जेक्ट है, और अगर किसी सेंटेंस के अंदर आपको अगर सेकंड पर्सन की बात हो तो वो अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट चेंज होगा। देखो यहाँ पे मैं आपको सभी कुछ बताने वाला हूँ। Suraj says to her I am going to participate in competition. Dear friend, बहुत ही अच्छे तरीके से फोकस करना इस एग्जाम्पल के ऊपर। अगर आप ये एग्जाम्पल सही तरीके से समझ जाएंगे तो दूसरी एग्जाम्पल आपको एफर्मेटिव और नेगेटिव चाहे किसी भी टेंस के अंदर क्यों ना दी गई हो, आप उसको चुटकियों में सॉल्व कर लोगे डियर फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे फर्स्ट पर्सन की बात हो रही है। देखो Suraj says to her I am going to participate in competition. अगर आप बात करते हैं रिपोर्टेड वर्ब की बात करते हैं तो वहां पे आई यूज हो रहा है। देखो ये वाला आई यूज हो रहा है, तो आई यहाँ पे फर्स्ट पर्सन होता है। अगर आई का अगर हम इनडायरेक्ट के अंदर चेंज करेंगे तो वो सूरज के मुताबिक चेंज होगा, क्योंकि आई हमेशा फर्स्ट पर्सन के मुताबिक चेंज होता है। और यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर आपका फर्स्ट पर्सन सूरज है। इस तरीके से आप इसकी कन्वर्जन करेंगे। जैसे यहाँ पे इसका इनडायरेक्ट कैसे बनेगा, यहाँ पे देखो सेज टू को हमने किसके अंदर कन्वर्ट करा, देखो सेज टू को हम कन्वर्ट करके इसके अंदर रख रहे हैं, टेल्स के अंदर रख रहे हैं। जी हाँ डियर फ्रेंड, मैंने आपको ऊपर रूल बताया, ऊपर रूल भी लिखा है आपके पास। सूरज टेल्स, एक बार इस रूल के साथ अपने हर एक सेंटेंस को अटैच करके चलें। सूरज टेल्स, उसके बाद किसको कह रहा है, हर। देखो सूरज टेल्स हर, यहां तक तो आपकी कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आप इन्वर्टेड कॉमास को हटा के वहां पे आप दैट का यूज करेंगे, ऊपर मैंने ट्रिक के अंदर बताया भी आपको। उसके बाद यहाँ पे आई को आप किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, आई यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है, और मैंने आपको सन वाले रूल के अंदर यही समझाया कि जब भी आप कभी रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर अगर आप फर्स्ट पर्सन यानी फर्स्ट पर्सन यानी कोई भी है, या उसके बाद अगर रिपोर्टेड वर्ब के अंदर अगर आई है तो आई फर्स्ट पर्सन के अंदर आता है, तो वो अकॉर्डिंग टू किसके चेंज होगा, फर्स्ट पर्सन जो आपकी रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर दी गई है उसके मुताबिक ही चेंज होगा। तो यहाँ पे आई है तो आई यहाँ पे सूरज के मुताबिक चेंज होगा, that he, उसके बाद ही के साथ एम तो लगता नहीं है, तो आप सभी को पता है he is going to participate in competition. तो देखो डियर फ्रेंड्स कितनी चुटकियों से हमने इसको अच्छे तरीके से सॉल्व करा। इसी तरीके से आपका आपके पास नेगेटिव सेंटेंस होता तो उसे भी हम इसी चुटकियों से सॉल्व करने की कोशिश करते। डियर फ्रेंड यहाँ पे कुछ और एग्जांपल ले लेते ताकि आप, अ, अच्छे तरीके से इसको समझ पाएं। देखो यहाँ पे डायरेक्ट के अंदर है राजेश सेज टू भारती, राजेश भारती को कहता है आई हेट you, कि मैं आपसे नफरत करता हूँ। डियर फ्रेंड यहाँ पे अगर आप इस तरीके के सेंटेंस को तो देख रहे हैं, देखो यहाँ पे आप अच्छे तरीके से यहाँ पे समझने की कोशिश करें। रा-, Rajesh says to Bharti I hate you, तो देखो इसका इनडायरेक्ट कैसे बनाएंगे, आपके पास ऊपर ट्रिक दी गई है, तो आप क्या बोलोगे, आ, राकेश या राजेश, जिस तरीके से भी आप बात कर सकते हैं, किसी के नाम की बात कर सकते हैं। Rakesh tells Bharti, says to को आपने टेल्स के अंदर कन्वर्ट करा, भारती की जगह आपने भारती लिखा। That I यहाँ पे फिर से फर्स्ट पर्सन की बात करी हमने, और फर्स्ट पर्सन अकॉर्डिंग टू किसके चेंज होता है, अकॉर्डिंग टू यानी फर्स्ट पर्सन जो रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर बताया गया उसके मुताबिक चेंज हो रहा है। वहाँ पे राजेश यानी या राकेश लड़का है, इसलिए आप ही का यूज़ करेंगे। और उसके बाद ही के बाद आप सभी को पता है Present Indefinite Tense के अंदर हेट्स का यूज़ होता है। क्यों? क्योंकि आप बात कर रहे हैं थर्ड पर्सन सिंगुलर की बात कर रहे हैं। उसके बाद ही हेट्स हर आएगा। उसके बाद सेकंड एग्जाम्पल को देखते हैं, she says to me you are writing a letter to her, यानी वह लड़की मुझे कह रही है कि आप उस लड़की को क्या लिख रहे हो, लेटर लिख रहे हो। तो डिफरेंट यहाँ पे इसका इनडायरेक्ट भी आप बना सकते हैं अगर आपको ये ट्रिक समझ आ गई होगी। तो देखते हैं आप में से कितने लोग इसको बना सकते हैं, क्या ये इस रूल को सेटिस्फाई करता है, ये मुझे आप बताएँ। She tells me that I am writing a letter to her, किस तरीके से आया ये आप सभी को पता चल गया होगा। उसके बाद यहाँ पे डियर फ्रेंड बात करें, डायरेक्ट की बात करें, दे से टू मुकेश। देखो यहाँ पे सेज की बात नहीं हो रही, यहाँ पे मैंने आपको कहा था जब भी आप प्लूरल सब्जेक्ट की बात करें तो वहाँ पे जरूरी नहीं है कि डायरेक्ट के अंदर आपको सेज टू लगेगा, क्योंकि ये गलत माना जाता है। तो देखो यहाँ पे they say to Mukesh he will not go to college. देखो यहाँ पे आपके पास एक नेगेटिव सेंटेंस है, अच्छे से समझने की कोशिश करें डियर फ्रेंड। इनडायरेक्ट के अंदर they tell Mukesh he will not go to college. अब किस तरीके से हुआ, देखो इसके अंदर हमने से टू को सिर्फ टेल के अंदर कन्वर्ट करा, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास को हटा के हमने क्या यूज़ किया, दैट का यूज़ किया। उसके बाद ही को हमने चेंज नहीं किया। मैंने आपको पहले ही बताया था, ऊपर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे इस वाले पोर्शन के अंदर कह सकते हैं कि डायरेक्ट के अंदर कोई भी सब्जेक्ट आ सकता है, any subject, but when it comes to, uh, framing indirect sentence, उसके अंदर आप सिर्फ तीन ही सब्जेक्ट का यूज़ कर सकते हैं, ही का, शी का और दे का। इसीलिए ही के अंदर कोई भी चेंजिंग नहीं होती है। एस ओ एन यानी जब भी थर्ड, जिसको मैंने सीरियल दिया था उसके अंदर मैंने आपको ये भी बताया था ये थर्ड पर्सन को इंडिकेट करता है, जिसको बनाने के लिए इनडायरेक्ट के अंदर हम कोई भी चेंज नहीं करते। आई होप डियर फ्रेंड्स ये आपको फर्स्ट पार्ट अच्छे तरीके से समझ आया होगा। और कुछ एग्जाम्पल आप सभी के लिए हैं, आप एक बार इन एग्जाम्पल की स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको ये एग्जाम्पल और अच्छे तरीके से समझ आ जाए। एक बार आप एग्जाम्पल ले लें, देखो मैं एक बार रीड आउट कर देता हूं। और Sakshi says to Rohan you are wasting your time. आपको डिफरेंट अगर इसका इनडायरेक्ट बनाना है तो आप कैसे बनाएंगे, साक्षी क्या कैसे बनाएंगे, देखो यहाँ पे आप बनाएंगे Sakshi tells Rohan that he is wasting his time. उसके बाद है they say to Ram he does not want to study, they tell Ram that he doesn't want to study. नहीं चेंज हुआ, क्यों नहीं चेंज हुआ, सन के रूल को आप अच्छे तरीके से स्टडी करें। उसके बाद mother says to father you are a good husband. Indirect अगर बनाना हो तो आपको बस यहाँ पे सेज टू को टेल्स के अंदर कन्वर्ट करना है, इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आपको that use करना है। अब देखो यहाँ पे एक सन के रूल की और एक अच्छी एग्जांपल आप सभी को जानने को मिल रही है। देखो यहाँ पे डियर फ्रेंड, यहाँ पे you second person होता है, तो मैंने आपको कहा था जब भी आप सेकंड पर्सन आप रिपोर्टेड वर्ब के अंदर बात करते हैं तो वो अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट चेंज होता है, और यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर ऑब्जेक्ट यहाँ पे फादर है, तो यहाँ पे जब आप इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो वो अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट ही चेंज होगा। तो आप बोलेंगे mother tells father that यू यहाँ पे फादर की बात कर रहे हैं, उसकी जगह पे हम ही का यूज करेंगे, he is a good husband. तो इस तरीके से आप इसके नरेशन को बना सकते हैं। उसके बाद पीपल से टू सूरज, लोग, अ, जो सूरज को कहते हैं, you don't want to help us, क्या आपको हमारी मदद, अ, नहीं करना चाहते हो क्या? Don't you want to help us या you don't want to help us, आप हमारी मदद नहीं करना चाहते। डियर फ्रेंड, यहाँ पे फिर से आपको नेगेटिव सेंटेंस मिल रहा है, तो इसके अंदर भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। डिफरेंट आपको वही रूल यूज करना है जो मैंने आपको पहले बताया। तो आप यहाँ पे क्या बतो-, बोलेंगे, people tell Suraj that he के बाद यू के मुताबिक ही चेंज होगा, क्योंकि यू यहाँ पे सेकंड पर्सन है, तो सूरज यहाँ पे सेकंड पर्सन यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर है, उसके मुताबिक चेंज होगा। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, he does not want to help them. तो आई होप डियर फ्रेंड आपको पहला पार्ट समझ आ गया होगा। अब हम बात करते हैं पार्ट सेकंड की बात करते हैं। डियर फ्रेंड, अभी तक हमने देखा कि किसी भी टेंस के अंदर अगर बात करें, एफर्मेटिव टेंस की बात करें, नहीं एफर्मेटिव सेंटेंस की बात करें, या आप बात करें नेगेटिव सेंटेंसेस की बात करें, तो अगर आपको उसके अंदर कोई भी नरेशन अगर आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट के अंदर कन्वर्ट करना हो, देखो मैंने यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट को पास्ट इंडेफिनिट के अंदर कन्वर्ट करना नहीं सिखाया, वो भी मैं आपको पांचवें पार्ट के अंदर सिखाऊंगा, वो भी ट्रिकी वे से समझाऊंगा। उसके बाद यहाँ पे सेकंड पार्ट के अंदर हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, किसकी बात करेंगे कि किस तरीके से आप इंटरोगेटिव सेंटेंस को, ये यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूं किस तरीके से आप इंटरोगेटिव सेंटेंस का आप इनडायरेक्ट से नहीं डायरेक्ट नरेशन को इनडायरेक्ट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। देखो वहां पे ट्रिक आपको यही थी, वो यही ट्रिक थी, लेकिन इसके अंदर आपको यहाँ पे चेंज करना है। यहाँ पे सेज टू अगर आपको कोई सेंटेंस ऐसा लगता है, सपोज करो आप पेपर दे रहे हैं, एग्जाम के अंदर आपके पास सेंटेंस आया और उस सेंटेंस के अंदर आपको वहां पे इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इंटरोगेटिव सेंटेंस की सेंस मिल रही है, तो उसके अंदर आपको ये वाला रूल यूज करना है। जब भी कोई सेंटेंस अगर आपका डायरेक्ट के अंदर किसके अंदर हो, इंटरोगेटिव सेंटेंस के अंदर हो, तो वहां पे आप सेज टू को आस्क्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे। डियर फ्रेंड, यहाँ पे आस्क्स इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे आप किसी को क्वेश्चन कर रहे हैं या कोई क्वेश्चन कर रहा है या किसी कंडीशन के अंदर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे सेज टू को आप किसके अंदर कन्वर्ट करते हैं, आस्क्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। वहां पे हम पहले पार्ट के अंदर आप देखें तो वहां पे सेज टू को हमने किसके अंदर कन्वर्ट करा था, टेल्स के अंदर कन्वर्ट करा था। यहाँ पे फिर से मैं आप बात बता दूं, अगर यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर से टू से पहले या सेज टू से पहले, यानी आप बात करें आई की बात करें, वी की बात करें, यू या दे की बात करें, तो उसके बाद आप सेज टू नहीं लिखेंगे, से टू लिखेंगे। इतनी कॉमन सेंस हम सभी को है। तो एक बार यहाँ पे इस रूल को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करें। यहाँ पे सेज टू आस्क्स के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, इन्वर्टेड कॉमास वहां पे दैट के अंदर कन्वर्ट हो रहा था, यहां पे आप बात करें किसके अंदर बात हो रहा है, यहां पे आप बात करें इफ की अंदर कन्वर्ट हो रहा है। उसके बाद यहां पे इंटरोगेटिव है। डियर फ्रेंड, यहां पे भी एक बहुत ही मजेदार रूल आप सभी को समझने के लिए आप सभी को मिल रहा है कि किस तरीके से आप इसको देखेंगे और किस तरीके से आपको अच्छे तरीके से समझने की जरूरत है। डियर फ्रेंड, यहाँ पे सेकंड पार्ट के अंदर हम इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात करें या फिर आप इसको इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस के अंदर भी यूज कर सकते हैं। आप एक बार अपनी नोटबुक के अंदर लिख लें, जो सेकंड पार्ट में आपको पढ़ाने जा रहा हूं, मैं तो आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझा दूंगा।
ये किसके लिए ऊपर बेस है, यानी कोई भी टेंस के अंदर अगर आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस हो जिसको आपको डायरेक्ट नरेशन से इनडायरेक्ट नरेशन के अंदर कन्वर्ट करना हो, या फिर आप बात कर रहे हो किसी इनडायरेक्ट, अ, इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस की बात कर रहे हैं, उसके अंदर भी आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हैं। देखो यहाँ पे सेज टू आस्क्स के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, इन्वर्टेड कॉमास की जगह हम हटा के इफ का यूज कर रहे हैं और इंटरोगेटिव को पहले हम एफर्मेटिव में कन्वर्ट करेंगे। देखो यहाँ पे यही रूल आपको समझना है, अगर किसी डायरेक्ट नरेशन के अंदर अगर वहां पे आपको इंटरोगेटिव है, सबसे पहले डियर फ्रेंड आप सभी को उसका क्या बनाना है, एफर्मेटिव सेंटेंस बनाना है। उसके बाद उसके अंदर सन रूल का अप्लाई करके आप सब्जेक्ट के मुताबिक आप वहां पे ही, शी यानी या किसी दे का यूज कर सकते हैं। कैसे एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे Geeta says to Krishna are you going to office. तो देखो यहां पे इस कंडीशन को समझे, यहां पे जो हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है गीता सेज टू कृष्णा, तो इसको भी समझे। गीता यहां पे क्या है, लड़की है, शी है, यहां पे फर्स्ट पर्सन है। कृष्णा यहां पे एक ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है। उसके बाद are you going to office, ये यहां पे आपको इंटरोगेटिव सेंटेंस की सेंस दे रहा है, यानी इंटरोगेटिव सेंटेंस है। डिफरेंट ये सेंस नहीं दे रहा, ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है। अब यहाँ पे इसको चुटकियों में हम सॉल्व करते हैं किस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस का आंसर एग्जाम के अंदर हम लिख पाएं और ट्रिकी वे से, जिसके अंदर हमें ज़्यादा टाइम अपना कंज्यूम नहीं करना पड़े। इसका इनडायरेक्ट बनाने के लिए गीता के बाद सेज टू को आप डायरेक्टली किसके अंदर कन्वर्ट करें कि नहीं, आपके यहाँ पे पता लग रहा है कि ये यहाँ पे किसके अंदर है, इंटरोगेटिव के अंदर है। और जैसे ही आपको किसी क्वेश्चन के अंदर इंटरोगेटिव सेंटेंस दिखता है तो अगर उसको आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना है तो पलक झपकते ही आप उस सेज टू को अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आप सेज टू के अंदर या से टू के अंदर नहीं कन्वर्ट करेंगे, आस्क्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे। अगर यहाँ पे थर्ड पर्सन सिंगुलर की बात हो रही है तो सेज टू यहाँ पे आस्क्स के अंदर कन्वर्ट करें। यानी अगर यहाँ पे बात होती आई वी यू दे या किसी प्लूरल सब्जेक्ट की, तो वहां पे आप उसके अंदर किसके अंदर करते, आस्क के अंदर करते हैं। इसी तरीके से गीता यहां पे थर्ड पर्सन है तो आप यहां पे बोलोगे गीता आस्क्स कृष्णा। अब देखो यहां पे इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आप इफ का यूज कर दें। अब देखो यहां पे है are you going to office, सबसे बड़ी यहां पे आपको टाइम लगाने की जरूरत है और इस वाले पोर्शन को अच्छे तरीके से आपको समझना है dear friends. Are you going to office, देखो इसको सबसे पहले हम कन्वर्ट करते हैं एफर्मेटिव के अंदर, तो इसका एफर्मेटिव क्या बनेगा, you are going to office. Are you going to office, इसका आप एफर्मेटिव बनाएं तो आप इसको क्या बनाएंगे, you are going to office बनाएंगे। उसके बाद इसका इनडायरेक्ट बनाएं, आप देखो इसका इनडायरेक्ट कैसे बन जा रहा है, चुटकियों में बन रहा है। Geeta ask Krishna if are you going to office, you are going to office, you यहां पे सेकंड पर्सन है तो second person according to object change होगा। इसका मतलब ये यहां पे यू किसके मुताबिक चेंज होगा, कृष्णा के मुताबिक चेंज होगा। कृष्णा लड़का है, थर्ड पर्सन है, सिंगुलर है, तो मैस्कुलाइन है, इसके लिए आप ही का यूज करेंगे। इसके आप क्या यूज करेंगे, ही के बाद इज यूज लगता है, he is going to office. I hope dear friend आपको सेकंड पार्ट भी अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ नहीं आया तो चलो कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं ताकि आप सही तरीके से इस वाले पोर्शन को भी आप समझ पाएं।
डियर फ्रेंड एक एग्जांपल और लेते हैं। ही सेज टू रेखा, वह लड़का रेखा को कहता है मे आई कम इन। देखो यहाँ पे हमने मे आई कम इन एक मॉडल की तरह भी इसको देख रहे हैं, तो ये आपके पास डायरेक्ट है। अगर आपको उसका इनडायरेक्ट नरेशन के अंदर कन्वर्जन करनी है, बदलना है, तो डियर फ्रेंड आपको कोई पैनिक होने की कोई आवश्यकता नहीं है, ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको ट्रिकी वे से आप समझ लोगे, एक बार नहीं आगे आगे आने वाले हर एक, अ, पार्ट के अंदर मैं आपको यही बात बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप इसको कन्वर्ट करेंगे। देखो ही सेज टू रेखा, सबसे पहले सेज टू को आप यहाँ पे किसके अंदर बात, अ, कन्वर्ट करें, आस्क के अंदर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात हो रही है, या फिर इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस की भी बात कर सकते हैं। He asks Rekha if he may come in, ये इनडायरेक्ट के अंदर बना। कैसे बना? मे आई कम इन को सबसे पहले हमने इंटरोगेटिव से चेंज करके एफर्मेटिव के अंदर रखा, तो इसका बनता है आई मे कम इन। तो यहाँ पे आई क्या था, फर्स्ट पर्सन था, और फर्स्ट पर्सन अकॉर्डिंग टू, अ, यानी यहाँ पे फर्स्ट पर्सन के ही चेंज होगा। सन रूल को आप अच्छे तरीके से देखें कि अगर आप सन रूल को पढ़ रहे हैं तो सन रूल के अंदर आपको सब्जेक्ट के मुताबिक ही आप चेंज करेंगे। अगर यहाँ पे रिपोर्टेड वर्ब के अंदर, रिपोर्टेड स्पीच के अंदर अगर यहाँ पे आपका कोई, अ, फर्स्ट पर्सन लग रहा है तो वो अकॉर्डिंग टू रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होगा। तो यहाँ पे ही की बात हो रही है तो इफ ही में कम इन आएगा। इसके बाद सेकंड एग्जांपल देख लेते हैं। Virat says to Rohit, Virat Rohit को कहता है do you like to play T twenty matches, क्या आप टी ट्वेंटी मैचेस आप प्ले करना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं क्या? ये तो डायरेक्ट है, लेकिन अगर आपको इसका इनडायरेक्ट बनाना है तो यहाँ पे आपको कंडीशन समझ में आ रही है कि यहाँ पे एक इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात हो रही है। तो देखो Virat ask Rohit if he likes to play T twenty match, तो इस तरीके से आप इसका इनडायरेक्ट बना सकते हैं डियर फ्रेंड्स। I hope कि आपको ये मेरी बात अच्छे तरीके से समझ आ रही है। अभी भी नहीं आए तो चलो कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आपको ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाए टोटली। डियर फ्रेंड यहाँ पे she says to सूरज, वह लड़की सूरज को कहती है didn't you see the lion, क्या आपने शेर को नहीं देखा? देखो यहाँ पे आप इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस की बात हो रही है और यहाँ पे आपको पता है इंटरोगेटिव तो है, उसके अंदर आपको नेगेटिव सेंटेंस की भी बात कर रहे हैं। तो देखो यहाँ पे didn't you see the lion, सबसे पहले आप इसको करें किसके अंदर कन्वर्ट करें, एफर्मेटिव के अंदर, तो ये बनेगा you didn't see the lion. अब देखो यहाँ पे एफर्मेटिव के अंदर नहीं चेंज भी हो रहा है, तो आप इसको यहाँ पे अगर नेगेटिव है, अगर इंटरोगेटिव नेगेटिव है तो डिफरेंट आपको यहाँ पे नेगेटिव ही कन्वर्ट करना है, आपको यहाँ पे नेगेटिव के अंदर ही कन्वर्ट करना है। अगर आपको इंटरोगेटिव के अंदर not use नहीं कर रहा है, यानी इंटरोगेटिव नेगेटिव नहीं है, तो आप उसके अंदर आप एफर्मेटिव में बदलें। लेकिन अगर वो आपके पास इंटरोगेटिव के साथ साथ नेगेटिव है तो आपको वो नेगेटिव के अंदर ही चेंज करना पड़ेगा। Didn't you see the lion, आप बोलोगे no you didn't see the lion, तो ये कंफ्यूजन हमारी क्लियर हो जाती है। सेज टू को आप आस्क के अंदर कन्वर्ट करते हैं, ये भी आप सभी को पता लग गया है। इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आप उसको इफ के अंदर कन्वर्ट करते हैं। आप क्या बोलोगे, she says to Suraj Didn't you see the line. अगर आप इसका इनडायरेक्ट बनाएं तो आप बोलेंगे she ask Suraj if he didn't see the line. कितना इजी है, कितना सिंपल है, बस आपको ये रूल समझने की कोशिश करनी है। उसके बाद फोर्थ एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे मैंने किसी ऑब्जेक्ट को नहीं बताया। राकेश सेज किसको कहता है ये आपको पता नहीं है, यानी किसके पता नहीं। अगर जब भी देखो मैं आपको ये समझाने वाला हूं, लेकिन अगर कभी भी आपके पास ऐसी कंडीशन आती है जिसके अंदर रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं दिया होता है, तो वहां पे आपको ये बात मान के चलनी है कि वो जिस बंदे की बात कर रहा है, यानी अगर जिस बंदे, जैसे मैं आगे है ना, Rakesh says will you not subscribe my channel, क्या आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे? इसका मतलब ये मुझे बता रहा है, यानी जो बंदा पढ़ रहा है उसका मतलब ये मुझे ही बता रहा है। जब भी आपको ऐसी कंडीशन मिले, इसके अंदर will you not subscribe my channel, इसको आप सबसे पहले नेगेटिव के अंदर चेंज करें तो आप क्या बोलोगे, you will not subscribe my channel. तो देखो यहाँ पे इसके अंदर you second person है और second person according to object change होता है। रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर हमारे पास ऑब्जेक्ट नहीं है, इसलिए आप इसके अंदर आई का यूज करेंगे क्योंकि ये आपको ही नॉमिनेट यहाँ पे कर रहा है। आप बोलेंगे Rakesh ask if I will not subscribe his channel. इस तरीके से आप यहाँ पे बात करें। देखो यहाँ पे सेंस पूरी की पूरी चेंज हो रही है। डियर फ्रेंड, इंग्लिश ग्रामर की बात करें वो सेंस के ऊपर नहीं बात करता है, वो रूल्स के ऊपर बात करता है। उसके बाद यहाँ पे बात करें, थर्ड रूल की बात करें तो देखो यहाँ पे आपका थर्ड रूल यहाँ पे शुरू होता है। डियर फ्रेंड, ये आपका तीसरा रूल है, आप इसको सीरियल नंबर से दे सकते हैं कि ये थर्ड रूल आपका है। अब देखो यहाँ पे थर्ड रूल के अंदर क्या बात होती है, देखो यहाँ पे सेम वही है, बट इसके अंदर एक ये वाला जो पोर्शन है डब्ल्यू एच फैमिली का, ये आपके पास नया आ गया। यानी कभी ऐसे सेंटेंस भी अगर आपको एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं जिनके अंदर डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स का यूज किया जाता है, जैसे व्हाट आ गया, विच आ गया, हु आ गया, हुम आ गया, वेयर आ गया, इस तरीके के जितने भी डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स हैं अगर वो किसी डायरेक्ट नरेशन के अंदर आ जाते हैं और अगर आपको इनडायरेक्ट के अंदर कन्वर्ट करना है तो वहां पर आपके पसीने नहीं छूटने चाहिए डियर फ्रेंड, क्योंकि ये ट्रिक भी आपको बहुत ज़्यादा आपको मदद करने वाली है। इसके अंदर हम बात करेंगे पार्ट थ्री के अंदर, हम देखो यहाँ पे किसकी बात करें, यानी इसको आप डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस भी कहते हैं। आप इसको लिख सकते हैं अपनी नोटबुक के अंदर कि जो पार्ट थर्ड जो मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूं इसको आप डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस भी कहते हैं। इसके अंदर आप डब्ल्यू एच फैमिली का यूज तो करते ही हैं, इसके साथ साथ आप डू, डिड, विल यानी जो टाइम वर्ड्स होते हैं, अगर आपको पूछे कि इंग्लिश के अंदर टाइम वर्ड्स क्या होते हैं, डू होता जो प्रेजेंट को बताता है या डज जो प्रेजेंट को बताता है, डिड यहाँ पे पास्ट को बताता है और विल यहाँ पे फ्यूचर को बताता है। इंग्लिश के अंदर डू, डिड और विल को टाइम वर्ड्स के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद एक्सिलरी वर्ब का यूज करें या किसी मॉडल का यूज करके जब भी आप किसी क्वेश्चन को बनाते हैं और उससे पहले अगर आप डब्ल्यू एच फैमिली का यूज करते हैं तो वो वहां पे डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस की कैटेगरी के अंदर आता है। जब भी आप कभी किसी सेंटेंस की शुरुआत डब्ल्यू एच फैमिली से करते हैं, उसके बाद आप अगर डू, डिड, विल या किसी भी एक्सिलरी वर्ब का यूज करके या मॉडल का यूज करके क्वेश्चन बनाते हैं तो डियर फ्रेंड वो वहां पे डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस के अंदर आता है और ये मैं आपको समझा रहा हूं। अब देखो इस रूल के अंदर आपको दूसरा कुछ भी चेंज नहीं करना है। सेज टू यहाँ पे भी आस्क के अंदर ही कन्वर्ट होगा।
इन्वर्टेड कॉमास वहां पे पहले पार्ट के अंदर हमने देखा इन्वर्टेड कॉमास को हमने दैट के अंदर कन्वर्ट करा। सेकंड पार्ट के अंदर हमने देखा जब वहां पे कंडीशन कौन सी थी, इंटरोगेटिव सेंटेंस की कंडीशन थी या फिर वो इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस की कंडीशन थी, तो उसके अंदर आपने क्या देखा, उसके अंदर आपने देखा कि यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास को आप रिमूव करके हटाकर उसकी जगह पे आप इफ का यूज करते थे। लेकिन यहाँ पे अगर आप बात करें डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात करें जिसके अंदर आप डब्ल्यू एच फैमिली का यूज करें, तो वहां पे आप जो डब्ल्यू एच फैमिली ऊपर यानी डायरेक्ट नरेशन के अंदर दी गई होगी उसको आपको सीढ़ियां लगा के सेम वहीं उतार देना है। यानी इसका मतलब है अगर वहां पे डायरेक्ट के अंदर अगर वाई लगा है, इनडायरेक्ट को बनाते वक्त भी आप उसका वाई ही यूज करेंगे। कैसे, एग्जाम्पल देखते हैं। इंदू सेज टू सूरज, यानी इंदू जो है वो सूरज को कहती है why are you bluffing me, क्यों आप मुझे बेवकूफ बना रहे हो। ब्लफ की जगह आप, आप मैनिपुलेट का भी यूज कर सकते हैं। आ, Indu says to Suraj why are you bluffing me. तो देखो यहाँ पे आप सभी को लग रहा है कि ये यहाँ पे किसके अंदर है, डायरेक्ट के अंदर है। तो सबसे पहले आप, आ, आर यू ब्लफिंग मी को आप किसके अंदर, ये क्या है, एक सिंगल इंटरोगेटिव है। देखो आपको मैं डबल इंटरोगेटिव समझा ही लेता हूँ। देखो यहाँ पे ये एक सिंगल इंटरोगेटिव है। देखो आर यू ब्लफिंग मी, ये यहां से लेके यहां तक एक सिंगल इंटरोगेटिव है डियर फ्रेंड। लेकिन जैसे ही इसके साथ वाई को हम कंबाइन कर रहे हैं तो वो ये क्या बना रहा है, why are you bluffing me. तो ये यहाँ पे जो रिपोर्टेड स्पीच है उसको डबल इंटरोगेटिव के अंदर रख रहा है, इससे यहाँ पे डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस यहाँ पे फ्रेम हो रहा है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। अब देखो इसका एग्जाम्पल को सही तरीके से करेक्ट करते हैं। Indu says to Suraj why are you bluffing me, यहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली हमने वाई का यूज किया, इसका इनडायरेक्ट बनाते हैं तो इसके अंदर क्या आएगा, सेज टू को आप यहाँ पे आस्क के अंदर कन्वर्ट करेंगे, आप बोलोगे इंदु आस्क सूरज, उसके बाद ही इज ब्लफिंग हर। देखो यहाँ पे आर यू ब्लफिंग मी का आप यहाँ पे क्या बनाएं, सबसे पहले एफर्मेटिव बनाएं तो आप बनेगा you are bluffing me. You यहाँ पे सेकंड पर्सन है और सेकंड पर्सन यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होगा, और ऑब्जेक्ट यहाँ पे अब सूरज है तो सूरज के मुताबिक चेंज होगा, और सूरज के लिए हम यहाँ पे ही का यूज करेंगे। Indu ask Suraj why he is bluffing her, तो आपको यहाँ पे क्या यूज करना है, why he is bluffing her. इसके बाद आपको सन रूल का भी अप्लाई करना है, और यहाँ पे ही कैसे आया आप सभी को सन के रूल की बात पता होनी चाहिए। डियर फ्रेंड आई होप कि यहाँ तक कंफ्यूजन क्लियर होगी। आप एक बार चैट बॉक्स के अंदर बताएं क्या आपकी यहाँ तक कंफ्यूजन क्लियर है, यस और नो। फास्ट गाइस, हम लेट हो रहे हैं, लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा नहीं तो। देखो यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल है, एक बार मैं रीड आउट कर देता हूं। आई होप कि आपको ये सेकंड थर्ड पार्ट समझ आ गया होगा। देखो यहाँ पे है Sonam says to him why do you want to achieve in what do you what do you want to achieve in your life, क्या आप अपनी जिंदगी में क्या हासिल करना चाहते हैं। इसकी अगर आप थर्ड थर्ड पार्ट के हिसाब से बनाएं सोनम आस्क हिम, कैसे आया ये आपको पता लगा, इन्वर्टेड कामास को हटा के, यानी मैंने आपको बताया कि जो W H family direct narration के अंदर यूज हो रही है डिटो उसी को आप किसके अंदर, इनडायरेक्ट के अंदर भी आप यूज करेंगे। तो Sonam ask him what he wants to achieve in his life. सबसे पहले आपको एफर्मेटिव के अंदर जो आपका इंटरोगेटिव पोर्शन है उसको कन्वर्ट करना है, उसके बाद आपको सन रूल को अप्लाई करना है और आपका डायरेक्ट से इनडायरेक्ट तभी कन्वर्ट होगा। उसके बाद है, अ, Rishpal says to them how may I participate in quiz competition. जो रिशपाल है वो कहता है उन लोगों को कि किस तरीके से मैं, मैं यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकता हूँ क्विज कंपटीशन के अंदर। तो इसका भी होगा Rishpal asks them how he may participate in quiz competition. They said to her which dress do you like the most. They ask her, देखो यहाँ पे दे के बाद सेज नहीं लगा, यहाँ पे दे के बाद से लगा, क्यों लगा, प्लूरल सब्जेक्ट की बात हो रही है और उसके साथ हम एस और ई एस का यूज नहीं करते। They ask her which dress she likes the most. इस तरीके से आप यहाँ पे इसका आप इनडायरेक्ट बना सकते हैं। Suraj says to students what do you want to study. Suraj student को कहता है कि आप पढ़ना क्या चाहते हैं। तो डिफरेंट यहाँ पे देख लें, आपको सूरज सेज टू की जगह पे हमने सूरज आस्क्स आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, सूरज आस्क्स आएगा। ये कंफ्यूजन आप सभी के लिए मैंने यहाँ पे डाली है। आप मुझे यहाँ पे ये चैट बॉक्स के अंदर बताएं क्या ये सेंटेंस सही है या नहीं है, इसके अंदर आस्क आएगा या आस्क्स आएगा। देखता हूं मैं आपकी कंफ्यूजन कितनी क्लियर हुई। I hope dear friend आपका जो पार्ट थर्ड था अच्छे तरीके से, यानी जो पार्ट सेकंड था उसके आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी, जिसके अंदर आपने डब्ल्यू एच फैमिली का देखा, पार्ट थर्ड की बात कर रहे थे। तो देखो पार्ट थर्ड के अंदर हम डब्ल्यू इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात करी, उसके बाद डब्ल्यू एच फैमिली की बात करी। I hope कि आपकी यहाँ पे कंफ्यूजन क्लियर हो गई होगी। यहाँ पे और मैं आपके लिए एग्जाम्पल आया ताकि आपको अगर अभी भी कंफ्यूजन है, क्योंकि ये टिपिकल होता है और इसको एग्जाम के अंदर से एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। ये मोस्ट लविंग टॉपिक भी होता है एग्जामिनर का। देखो यहाँ पे एक बार फिर से रूल को देख लें। अक्षय सेज टू नेहा, अक्षय नेहा को कहता है वेयर do you live, क्या आप कहाँ पे रहते हो। तो यहाँ पे इसको डायरेक्ट है, लेकिन आप इसी रूल के मुताबिक अगर इसको आप कन्वर्ट करें, Akshay ask Neha where she lives, इसके बाद आप यहाँ पे साइन ऑफ इंटरोगेशन का यूज कर दें, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। उसके बाद Swati says to Rakesh when will you get hitched. Hitched का मतलब होता है शादी करना, गेट हिच्ड का मतलब होता है शादी करना, ये डायरेक्ट है। Swati ask Rakesh when he will get hitched, किस तरीके से आपके ऊपर यहाँ पे रूल बताए गए हैं। डिफरेंट यहाँ पे हम बात करते हैं, हम अब पार्ट फोर की बात करते हैं। यहाँ पे ये आप सभी के लिए जो रूल आप पढ़ते हैं ना इंग्लिश ग्रामर के अंदर, टेंस ऑफ रिपोर्टेड स्पीच, जिसके अंदर आप प्रेजेंट इंडेफिनिट को पास्ट इंडेफिनिट के अंदर कन्वर्ट करते हैं, Present Continuous Tense को आप पास्ट कंटिन्यूस के अंदर कन्वर्ट करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट को आप पास्ट परफेक्ट के अंदर कन्वर्ट करते हैं, Present Perfect Continuous को आप पास्ट Perfect Continuous के अंदर कन्वर्ट करते हैं, पास्ट इंडेफिनिट को पास्ट परफेक्ट के अंदर कन्वर्ट करते हैं, पास्ट कंटिन्यूस को आप पास्ट Perfect Continuous के अंदर कन्वर्ट करते हैं, पास्ट परफेक्ट को आप नो चेंज, इसके अंदर कोई भी चेंज नहीं होती, और पास्ट Perfect Continuous के अंदर भी कोई चेंज हम नहीं करते। डिफरेंट यहाँ पे आपको टेंस चार्ट और टाइम चार्ट मैं आपको बताने वाला हूँ।
आप सभी को क्या करना है, टेंस चार्ट और टाइम चार्ट को अच्छे तरीके से अपनी नोटबुक के अंदर रखना है। थोड़ा सा आप भी एफर्ट करें ताकि हम इन टेंस चार्ट और टाइम चार्ट को अच्छे तरीके से समझ पाएँ। तो सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं, पार्ट फोर्थ की बात करते हैं। देखो यहाँ पे आपको टेंस चार्ट और टाइम चार्ट का यूज़ करना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि I hope कि आपको पार्ट फर्स्ट सही तरीके से समझ आ गया होगा। पार्ट सेकंड के अंदर भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रही होगी, जहां पे हमने इन्वर्टेड कॉमास को हटा के इफ का यूज़ किया था। उसके बाद यहाँ पे एक बार सन रूल फिर से मैं आपको बता रहा हूँ। जब भी आप बात करते हैं डायरेक्ट नरेशन की बात करते हैं, उसके अंदर कोई भी सब्जेक्ट आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको इस बात का खासकर ध्यान रखना है कि जब भी आप बात कर रहे हैं इनडायरेक्ट नरेशन की बात करें, उसके अंदर आपकी जो रिपोर्टेड स्पीच होती है, जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर बंद की होती है, उसके अंदर अगर सब्जेक्ट यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है तो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट चेंज होगा, अगर वो सेकंड पर्सन है तो अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट चेंज होगा, और अगर वो थर्ड पर्सन है तो उसके अंदर कोई भी चेंज हम नहीं कर सकते। अगर ही है तो डायरेक्ट के अंदर ही है तो इनडायरेक्ट के अंदर भी ही ही लगेगा, अगर डायरेक्ट के अंदर शी है या दे है तो इनडायरेक्ट के अंदर भी ही या शी या दे ही लगेगा। तो ये रूल भी आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया। उसके बाद मैंने आपको ये यहाँ पे प्रोनाउन फैमिली की बात करें, डियर फ्रेंड यहाँ पे एक प्रोनाउन फैमिली की भी बात कर सकते हैं हम। यहाँ पे देखो ये मैंने आपको पहले बताया भी, इस टेबल को भी आप एक बार अच्छे तरीके से देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें और आप इसको नोट्स बनाएं। मैं आपको इन स्लाइड्स का PDF भेजूंगा ताकि आप इनका नोट्स अच्छे तरीके से बना पाएँ। आप देखो यहाँ पे डिफरेंट एक एक्सरसाइज यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। इन तीन, अ, जो हमने यहाँ पे तीन पार्ट पढ़े इसके हिसाब से एक सॉल्व करते हैं ताकि हम अच्छे तरीके से इन तीनों को एक साथ समझने की कोशिश करें। देखो यहाँ पे पहली एक्सरसाइज है they say to Ram he will go to Jammu. देखो यहाँ पे आपको सेंटेंस को पहचानना है कि ये सेंटेंस किसके अंदर है, एक एफर्मेटिव कंडीशन को बता रहा है, he will go to Jammu, ये पहले पार्ट के अंदर पढ़ा। और जब भी कोई सेंटेंस आपको एक एफर्मेटिव की सेंस देता है डायरेक्ट नरेशन के अंदर, उसको बताने के लिए आप किसका यूज करते हैं, सेज टू को आप, अ, टेल्स के अंदर या से टू को आप टेल के अंदर कन्वर्ट करते हैं। उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास को हटा के दैट का यूज करते हैं। और अगर वहां पे सब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट चेंज होगा जो रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर दिया होता है। तो यहाँ पे अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन है तो इसके अंदर कोई भी चेंज नहीं कर सकते। तो they tell Ram that he will go to Jammu. उसके बाद he says to you is he mounting an exhibition. तो ये कोई यहाँ पे हम बात करें सेकंड पार्ट की बात करें, जहाँ पे हमने किसकी बात करी थी, हमने यहाँ पे इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात करी थी या इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस की बात करी थी, जहाँ पे हम सेज टू को आस्क के अंदर कन्वर्ट करते थे और वहां पे जो इन्वर्टेड कॉमास थे उसको हमने इफ के अंदर यूज किया था और इंटरोगेटिव को सबसे पहले एफर्मेटिव के अंदर कन्वर्ट करा, उसके बाद अकॉर्डिंग टू सन रूल हमने उसको चेंज करके उसका इनडायरेक्ट नरेशन बनाया था। He says to you is he mounting an exhibition, क्या वो प्रदर्शनी लगा रहा है क्या? एग्जीबिशन का मतलब होता है जहाँ पे कोई पुरानी चीज़ें उनको दिखाया जाता है, कभी किसी हॉल के अंदर चला जाते हैं, ऑडिटोरियम के अंदर चला जाते हैं, तो इस तरीके से आप बात करें या स्पोजियम के अंदर चला जाते हैं, वहाँ पे हमें देखने को मिलता है।
ही आस्क्स यू, उसने आपसे पूछा if he is mounting an exhibition, इस तरीके से आप इसकी कन्वर्जन करते हैं। उसके बाद people say to prime minister why don't you give response to China, कि जो चाइना हम पे हमले कर रहे हैं इनका रिस्पॉन्स क्यों नहीं दे रहे, लोग पीएम को पूछ रहे हैं। तो इसका आप बनाएं तो आप क्या बनाएंगे, people ask prime minister why he does not give response to China. तो इस तरीके से डियर फ्रेंड आप इस रूल को कंफ्यूज अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। उसके बाद है Rakesh says when will you share my video, आप कब मेरी वीडियो को शेयर करेंगे। डब्ल्यू एच फैमिली का कंसेप्ट पार्ट थर्ड के मुताबिक लग रहा है और डब्ल्यू एच फैमिली को आपको किसी के अंदर कन्वर्ट नहीं करना होता है, जो इन्वर्टेड कॉमास होते हैं बस उसको हटा के आपको डब्ल्यू एच उसी फैमिली का यूज़ करना होता है जो आपकी डायरेक्ट के अंदर बताई गई होती है। उसके बाद है Rakesh ask when I will share his video, Rakesh ने पूछा कि मैं कब उसकी वीडियो शेयर करूंगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप बात कर रहे हैं। डियर फ्रेंड यहाँ पे आप बात करते हैं पार्ट फोर्थ की बात करते हैं, जिसके अंदर मैंने आपको बताया हम यहाँ पे टेंस चार्ट की बात करेंगे और टाइम चार्ट की बात करेंगे। देखो यहाँ पे आपको एक बात यहाँ पे जानने को मिलेगी कि यहाँ पे जो पार्ट फोर्थ है इसके अंदर आपको जो रिपोर्ट होगी आपकी, जो एक रिपोर्टर की रिपोर्ट होगी वो हमेशा आपको पास्ट के अंदर ही रखनी है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लें कि जब भी आप पार्ट फोर्थ की बात करते हैं और वहाँ पे आपको सेड टू, यानी यहाँ पे जो आपकी रिपोर्ट है वो पहले सेड यहाँ पे पास्ट का इंडिकेट कर रहा है, तो वहाँ पे आगे भी आपको सेंटेंस पास्ट के अंदर ही कन्वर्ट करना पड़ेगा। पार्ट फर्स्ट के अंदर हमने अफर्मेटिव नेगेटिव सेंटेंस देखा, पार्ट सेकंड के अंदर हमने इंटरोगेटिव और इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस देखा, और पार्ट थर्ड के अंदर डबल इंटरोगेटिव का कंसेप्ट शानदार तरीके से मैंने आप सभी को पढ़ाया है और I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा, जिसके अंदर हमने डब्ल्यू एच फैमिली की बात करी। तो देखो ये रूल यहाँ पे आपको मैं एक बार समझा देता हूँ, फिर उसके बाद आपको ईजी वे से आपको पार्ट फोर भी समझ आ जाएगा। देखो यहाँ पे अगर बात करेंगे सेट टू की बात करेंगे, ये जो रिपोर्ट है ये पास्ट के अंदर है, इसीलिए जब भी आप इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो उसकी वो यहाँ पे भी किसके अंदर रहेगा, पास्ट के अंदर ही रहेगा। सेट टू को यहाँ पे आप टोल्ड के अंदर कन्वर्ट करेंगे या सेट टू को आप यहाँ पे आस्क्ड के अंदर कन्वर्ट करेंगे, फिर सब्जेक्ट चाहे कोई भी क्यों ना हो। उसके बाद आपको, अ, सेंटेंस को समझना है और उसके मुताबिक ही आपको इन्वर्टेड कॉमास को हटा के उसकी जगह आपको, आपको दैट का यूज़ करना है, इफ का यूज़ करना है या डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ करना है। अगर किसी सेंटेंस के अंदर एफर्मेटिव की सेंस मिल रही है तो वहां पे आपको दैट का यूज करना है, अगर किसी के अंदर नेगेटिव की मिल रही है फिर भी आपको दैट का यूज करना है, अगर किसी के अंदर आपको इंटरोगेटिव या इंटरोगेटिव नेगेटिव की सेंस मिल रही है वहां पे आपको इफ का यूज करना है, और अगर किसी सेंटेंस के अंदर आपको वहां पे डब्ल्यू एच फैमिली यूज हो रही है उसके अंदर आपको क्या यूज करना है, डब्ल्यू एच फैमिली को ही यूज करना है इन्वर्टेड कॉमास को हटा के। उसके बाद यहाँ पे इंटरोगेटिव को आपको एफर्मेटिव में चेंज करना है, उसके बाद आपको सन रूल का अप्लाई करके उसको ही शी दे के अंदर कन्वर्ट करना है। यहाँ तक आपको समझा। डियर फ्रेंड यहाँ पे सबसे बड़ी बात है यहाँ पे टाइम चार्ट को समझना, यानी टाइम चार्ट और टेंस चार्ट का इस वाले पोर्शन के अंदर, इस पार्ट के अंदर आप सभी को बहुत ही अच्छा कंसेप्ट मिलने वाला है। अब देखो ये पार्ट भी आप सभी के लिए इतना टिपिकल होने वाला है, लेकिन चुटकियों में समझ लेंगे अगर आप टाइम चार्ट और टेंस चार्ट को अच्छे तरीके से समझेंगे।
डियर फ्रेंड, यहाँ पे बात करते हैं टाइम चार्ट की, टेंस चार्ट की बात करते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं Present Indefinite Tense की, यानी डू और डज किसी सेंटेंस के अंदर आपको दिखे या कभी भी कोई सेंटेंस आपको किसके अंदर दिख रहा है, अगर आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट की वाले सेंस उसके अंदर दिख रही है या वो एस और ई एस लगा है, उसको आप किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, डिड के अंदर करेंगे। यानी डू और डज किसके अंदर कन्वर्ट होता है, डायरेक्ट के अंदर अगर डू और डज है, इनडायरेक्ट को बनाते वक्त अगर आप बात करें टेंस चार्ट की, टाइम चार्ट की, जब आपकी रिपोर्ट यानी सेट टू है तो वहां से आपको पता चलेगा कि यहाँ इसके अंदर हम किसका यूज करने वाले हैं, टाइम चार्ट इन टेंस चार्ट का यूज करने वाले हैं। उसके बाद इज एम आर को आप किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, वॉज और वर के अंदर कन्वर्ट करेंगे। हैज हैव को किसके अंदर आप कन्वर्ट करेंगे, हैड के अंदर कन्वर्ट करेंगे। हैज बीन या have been को आप हैड बीन के अंदर कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद आप बात करें यहाँ पे वॉज और वर की बात करें, यानी Present Continuous Tense की बात करते हैं, जब इज एम आर वो यानी यहाँ पे पास्ट कंटिन्यूस के अंदर कन्वर्ट होता है। लेकिन जब आप बात करते हैं पास्ट कंटिन्यूस टेंस की बात करते हैं तो वो वहाँ पे पास्ट परफेक्ट के अंदर कन्वर्ट होता है, यानी हैड बीन के अंदर कन्वर्ट होता है। उसके बाद ये फ्रेंड अगले बात करते हैं और टेंस चार्ट की बात करें, अगर यहाँ पे डायरेक्ट के अंदर हैड यूज हो रहा है, इनडायरेक्ट के अंदर भी आप हैड का यूज करेंगे, यानी पास्ट परफेक्ट टेंस को आप पास्ट परफेक्ट टेंस के अंदर ही कन्वर्ट करते हैं, इसके अंदर कोई भी चेंजिंग नहीं होती। हैड बीन अगर लग रहा है तो हैड बीन ही यूज करेंगे। शेल अगर किसी सेंटेंस के अंदर आप यूज करें डायरेक्ट के अंदर, तो उसको अगर आप रिपोर्ट वहां पे किसके अंदर है, रिपोर्ट अगर वहां पे पास्ट में है तो आप यहाँ पे शेल की जगह शुड का यूज करेंगे, कैन की जगह आप कुड का यूज करेंगे, मे की जगह माइट का यूज करेंगे और मस्ट की जगह आप हैड टू का यूज करेंगे। आप एक बार इस टेबल को अच्छे तरीके से बना लीजिए फ्रेंड्स। देखो इसके अंदर आपको पढ़ाने की कोई जरूरत नहीं, आपको ये चीजें याद रखनी ही होंगी। उसके बाद यहाँ पे टाइम चार्ट की बात करते हैं। अगर डायरेक्ट के अंदर अगर दिस लगा है तो वो इनडायरेक्ट के अंदर दैट के अंदर कन्वर्ट होगा, अगर दीज है तो दोज के अंदर कन्वर्ट होगा, हियर है तो दियर के अंदर कन्वर्ट होगा, अगर वहां पे ये नाउ है तो then के अंदर कन्वर्ट होगा, टुडे है तो that day के अंदर कन्वर्ट होगा, टू नाइट है तो that night के अंदर कन्वर्ट होगा, कम है तो गो के अंदर कन्वर्ट होगा। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें एगो की बात करें तो एगो यहाँ पे बिफोर के अंदर कन्वर्ट होगा, दस यहाँ पे सो के अंदर कन्वर्ट होगा, हीथर का मतलब यहाँ पे थीथर के अंदर कन्वर्ट होगा। उसके बाद टुमारो को यहाँ पे नेक्स्ट द नेक्स्ट डे के अंदर कन्वर्ट होगा, येस्टरडे द प्रीवियस डे के अंदर कन्वर्ट होगा, लास्ट होगा प्रीवियस के अंदर कन्वर्ट होगा और day after tomorrow the day after next day होगा। इस तरीके से आपको यहाँ पे टाइम चार्ट को भी आपको अच्छे तरीके से समझना है। अब देखो यहाँ से आपको मैं अच्छे तरीके से आज की वीडियो यानी जो पार्ट फोर है इसको आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो यहाँ पे आपके माइंड में क्वेश्चन है सर, कहाँ पे कब और कैसे हम टाइम चार्ट और टेंस चार्ट को यूज़ करें। आपको मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूल समझने के लिए है। अभी से पहले जो मैंने टेंस चार्ट टाइम चार्ट बताया तो ये तो आपको कंपलसरी है, आपको ये रटना पड़ेगा या ये आपको माइंड में याद रखना ही पड़ेगा, चाहे किसी तरीके से भी रखें। लेकिन यहाँ पे इस कंडीशन को समझने की कोशिश करें कि कहाँ पे हम टाइम चार्ट और टेंस चार्ट और कैसे और कब कहाँ पे करते हैं तो वो समझें।
डियर फ्रेंड, मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि जब भी आप बात करते हैं किसकी बात करते हैं, पार्ट फोर की बात करते हैं, और पार्ट फोर के अंदर हम टाइम चार्ट और टेंस चार्ट की बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे रिपोर्ट आपकी किसके अंदर होनी चाहिए, पास्ट के अंदर। यानी जब भी आप बात करते हैं किसकी, टेंस चार्ट और टाइम चार्ट की बात करते हैं, तो जब भी आपकी रिपोर्ट पास्ट के अंदर हो तो तभी आप उस टेंस चार्ट का यूज़ करते हैं और टाइम चार्ट का यूज़ करते हैं। यानी कभी भी अगर आपकी रिपोर्ट प्रेजेंट के अंदर है या फ्यूचर के अंदर है तो तब आप टेंस चार्ट और टाइम चार्ट का आप यूज़ नहीं कर सकते। ये बात आप अच्छे तरीके से अपने माइंड के अंदर रखें, ऐसे कभी आप यूज़ नहीं कर सकते। राम सेज टू हर, तो आप अगर उन पहले वाले तीन रूल के हिसाब से तो कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे आपके क्या बात हो रही है, टाइम चार्ट की बात हो रही है, टेंस चार्ट की बात हो रही है, यानी आपको अकॉर्डिंग टू टेंस से आपको चेंज करना है, तो उसके अंदर आप इसके रूल को नहीं यूज़ कर सकते। यानी इसका मतलब ये यहाँ पे टाइम और जो टेंस चार्ट होते हैं वो ना तो रिपोर्ट को, अ, फ्यूचर के अंदर सपोर्ट करते हैं, ना ही तो प्रेजेंट रिपोर्ट को वो सपोर्ट करते हैं। अब किसको वो सपोर्ट करते हैं मैं आपको वहां पे बताने वाला हूं कि कहां पे आप टेंस चार्ट और टाइम चार्ट का यूज कर सकते हैं। डियर फ्रेंड, यहाँ पे अगर आपको बात करनी हो टाइम चार्ट और टेंस चार्ट आप कहाँ पे यूज कर सकते हैं, तो देखो आप मेरी बात को अच्छे तरीके से याद रखें और लिख भी लें कि हमेशा आप टेंस चार्ट यानी टेंस के अकॉर्डिंग अगर आप नरेशन को बदल रहे हैं तो वो हमेशा आप किसके मुताबिक बदलेंगे, जब आपकी रिपोर्ट पास्ट के अंदर होगी। जी हाँ, ऐसे होगा, Ram said to her, said यहाँ पे पास्ट रिपोर्ट को इंडिकेट कर रहा है। Ram was saying to her, तो ये भी यहाँ पे पास्ट रिपोर्ट को इंडिकेट कर रहा है। यानी Ram had been saying, saying to her, Ram would say to her. तो यहाँ पे हर एक सेंटेंस के अंदर आपको दिख रहा है कि यहाँ पे जो रिपोर्ट है, यानी इसको हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। इसके अंदर आपकी जो रिपोर्ट है सेड टू, ये पास्ट के अंदर है, वाज यहाँ पे पास्ट के अंदर है, हैड बीन यहाँ पे पास्ट के अंदर है, और वुड यहाँ पे विल की सेकंड फॉर्म वुड, ये भी पास्ट के अंदर है। इसका मतलब आपको डिफरेंट ये समझना है कि जब भी आप बात करें टाइम चार्ट की, टेंस चार्ट की बात करें, तो वो हमेशा पास्ट की रिपोर्ट के मुताबिक ही चेंज होता है, कभी भी वो प्रेजेंट के अंदर और फ्यूचर की रिपोर्ट से चेंज नहीं करते हम। ये बात I hope कि आपको समझ आ गई होगी। अब बात करते हैं, एक एग्जाम्पल की बात करते हैं। देखो यहाँ पे मैंने आपको पहले भी बताया था, अच्छे तरीके से बताया था। देखो एक बार आपको फिर से मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, यानी ये जो पार्ट फोर की आपको मैंने ट्रिक बताई, इसको आप एक बार अच्छे तरीके से लिख लिया होगा। I hope आपने नोटबुक के अंदर अच्छे तरीके से लिख लिया होगा। तो देखो यहाँ पे मैं आपको फिर से आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि किस तरीके से इन एग्जाम्पल्स को समझें। देखो पार्ट फर्स्ट को लेके और पार्ट फोर्थ को रिलेट, रिलेट करते हैं। <clears throat> Ram says to her I will not come today. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं पार्ट फर्स्ट के मुताबिक आपने देखा था एफर्मेटिव और नेगेटिव सेंटेंस के अंदर आपने सेज टू को टेल्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं, इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आप वहां पे दैट के अंदर, और उसके बाद सन रूल को अप्लाई करते हैं। आप देखो यहाँ पे पार्ट फोर्थ के अंदर आप किस तरीके से करें, राम सेड टू हर, तो यहाँ पे आपको यहाँ ही से पता चला कि ये जो रिपोर्ट है आपकी किसके अंदर है, पास्ट के अंदर है। आपकी रिपोर्ट किसके अंदर है, पास्ट के अंदर है रिपोर्ट। तो आपको यहाँ पे किसका यूज करना है, टाइम चार्ट और टेंस चार्ट का यूज करना है। Ram said to her I will not come today. तो देखो I will not come today, यहाँ, यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस की आपको सेंस मिल रही है। तो आपको यहाँ पे पार्ट फर्स्ट का भी रोल यूज करना है, क्योंकि यहाँ पे आपको मैंने अभी आपको रूल बताया कि जैसे ही आपकी वहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच सेंस देगी उसके मुताबिक आपको इन्वर्टेड कॉमा से उठा के दैट का यूज करना है, इफ का यूज करना है और डब्ल्यू एच फैमिली का यूज करना है। राम सेड टू हर, आप मुझे बताएं इसके अंदर क्या लगेगा। तो ये यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस की, यानी जिसको हमने पार्ट फर्स्ट के अंदर पढ़ा था, तो उसकी सेंस मिल रही है यहाँ पे। तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, Ram told her that he would not go, uh, go that day. देखो यहाँ पे विल हमने किसके मुताबिक चेंज करा, विल हमने यहाँ पे किसके मुताबिक चेंज करा, उस रूल के मुताबिक चेंज करा। आप अगर रूल आपने लिखा होगा देख लें आप एक बार, वहाँ पे विल था यानी वहाँ पे फ्यूचर था, उसको हमने अगर बात करें किसके हिसाब से, अगर हम बात करते हैं टाइम चार्ट के हिसाब से, तो विल किसके अंदर चा-, कन्वर्ट होता है, वुड के अंदर कन्वर्ट होता है। आई होप कि आपको यहाँ पे समझ आ रही होगी। उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद वुड के अंदर चेंज हुआ। कम यहाँ पे मैंने आपको बताया था टेंस टाइम चार्ट के अंदर कम यहाँ पे गो के अंदर क-, अ, कन्वर्ट हो रहा है। तो Ram told her that he would not go that day. Today किसके अंदर कन्वर्ट होता है, दैट डे के अंदर कन्वर्ट होता है। ये भी मैंने आपको बताया, जो आपको मैंने, अ, किसके अंदर बताया था, टेंस टाइम चार्ट के अंदर बताया था। उसके बाद यहाँ पे और एग्जाम्पल देख लेते हैं, आप पार्ट सेकंड से रिलेट करके चलते हैं इसको। देखो वहाँ पे, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, संगीता सेज टू टीचर, जो संगीता है वो टीचर को कहती है मे कम इन क्लास, क्या मैं क्लास में आ सकती हूँ। तो यहाँ पे इसके हिसाब से तो आपको यह आता है, क्योंकि यहाँ पे पार्ट सेकंड आपको इंटरोगेटिव या इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस के बारे में डील करता है। वहाँ पे आप इन्वर्टेड कामास को हटा के इफ का यूज करते हैं और सेज टू को हटा के यहाँ पे आस्क का यूज करते हैं, ये भी मैंने आपको बताया। देखो यहाँ पे अगर पार्ट फोर की बात करें, ऐसे सेंटेंस की बात करें, किस तरीके से आपको बताना है, क्योंकि वहाँ पे आपकी रिपोर्ट, अ, प्रेजेंट के अंदर है, यहाँ पे आपकी रिपोर्ट जो सेट टू है वो पास्ट के अंदर है, इसको आपको अच्छे तरीके से समझना है। संगीता सेड टू टीचर, यानी संगीता किसको कहती है, टीचर को कहती है, मे आई कम इन क्लास, क्या मैं क्लास में आ सकती हूँ। तो वहाँ पे may I come in class यानी इंटरोगेटिव सेंटेंस की आपको सेंस मिल रही है। तो यहाँ से ये बात क्लियर हो जाती है कि जब भी आप इसका इनडायरेक्ट बनाने वाले हैं या बनाएंगे तो यहाँ पे आपकी जो रिपोर्ट होगी वो, अ, इंटरोगेटिव के अंदर है स्पीच। उसके बाद आप यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आप इफ का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आप इसके मुताबिक चेंज करें, यानी पार्ट फोर्थ के मुताबिक यहाँ पे टेंस चार्ट और टाइम चार्ट का यूज करेंगे। संगीता आस्क्ड आएगा, क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ पे रिपोर्ट पास्ट के अंदर है। संगीता आस्क नहीं आएगा, आस्क्ड आएगा टीचर। उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास को हटा के इफ का यूज करें, इफ शी माइट मे, अ, देखो मे किसके अंदर होता है, may I come in class, affirmative में बदलें I may come in class. I के मुताबिक यहाँ पे आई यहाँ पे क्या है, फर्स्ट पर्सन, और फर्स्ट पर्सन हमेशा किसके मुताबिक चेंज होता है, ऑब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता है। ऑब्जेक्ट यहाँ पे संगीता है, सब्जेक्ट यहाँ पे, ऑब्जेक्ट यहाँ पे सॉरी, अ, टीचर है और सब्जेक्ट यहाँ पे संगीता है। तो यहाँ पे संगीता के मुताबिक ही आप इसको चेंज करेंगे। तो यहाँ पे देखें Sangeeta ask teacher if she may might में कन्वर्ट हो गया, कम गो में कन्वर्ट हो गया और इन क्लास उस तरीके से हमने इसको रखा। आई होप ये वाली एग्जाम्पल भी आपको क्लियर है।
उसके बाद पार्ट थर्ड को भी रिलेट करके चलते हैं पार्ट फोर के साथ, ताकि आपको ये पार्ट फोर अच्छे तरीके से समझ आ जाए। Dear friend, she says to Suraj you didn't attend class yesterday. वो सूरज को कहती है कि आपने क्लास अटेंड नहीं की, ये डायरेक्ट है। लेकिन अगर आपको इसका इनडायरेक्ट बदलना है तो आपको ये पता है कि यहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम एक नेगेटिव सेंटेंस की बात करें, इस तरीके से भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। ये यहाँ पे एग्जांपल है, she tell Suraj that he didn't attend class yesterday. लेकिन अगर इसी एग्जांपल को अगर आपको यहाँ पे पार्ट फोर्थ के हिसाब से यानी टाइम चार्ट और टेंस चार्ट के मुताबिक अगर आपको चेंज करना हो तो आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। जैसे she said to सूरज, तो यहाँ पे सेड रिपोर्ट पास्ट में है, तो आपको यहाँ से पता लग गया कि इसके अंदर आप टेंस चार्ट और टाइम चार्ट का यूज़ करेंगे। You didn't attend class yesterday, क्या आपने कल क्लास अटेंड नहीं करी थी। तो इसका बनाए सेड टू टोल्ड के अंदर कन्वर्ट होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे एफर्मेटिव और नेगेटिव की सेंटेंस, सेंटेंस की सेंस दे रहा है। तो आप यहाँ पे बोलेंगे she told Suraj that he had not. देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे did not किसके अंदर कन्वर्ट होगा, हैड not के अंदर कन्वर्ट होगा। यानी यहाँ पे did not किसके अंदर, डिड किसके अंदर कन्वर्ट होता है, हैड के अंदर कन्वर्ट होता है। ये आप एक बार देख लें, यहाँ मैं आपको टेंस चार्ट के अंदर मैंने बताया था डिड यहाँ पे हैड के अंदर होगा, और अगर डिड के बाद नॉट लगेगा तो अब, अब ऑब्वियसली वहाँ पे हैड के बाद भी नॉट लगेगा। यानी इसका मतलब ये है कि पास्ट इंडेफिनिट किसके अंदर कन्वर्ट हो रहा है, पास्ट परफेक्ट टेंस के अंदर कन्वर्ट हो रहा है। She told Suraj that he had not, और हैड के बाद आपको पता है कि उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, तो आप यहाँ पे क्या यूज करोगे, he had not attended class. अब यहाँ पे यस्टरडे, यस्टरडे को किसके अंदर कन्वर्ट करते हैं, द प्रीवियस डे के अंदर कन्वर्ट करते हैं। तो इस तरीके से आप इसका इनडायरेक्ट भी बना सकते हैं। आई होप डियर फ्रेंड ये तीन एग्जाम्पल आपको चौथे रूल को अच्छे तरीके से समझाएंगे। अब आपके लिए पार्ट फोर यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल लाई हैं, आप एक बार इनको देखें और सॉल्व करने की कोशिश करें ताकि आप इनको अभी तक सही तरीके से सॉल्व कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। तो आप देखें ये सभी के सभी रिपोर्ट यहाँ पे आपको पास्ट के अंदर है। सो स्क्रीनशॉट ले लें और सॉल्व करने की कोशिश करें। डियर फ्रेंड अब बात करते हैं हम पार्ट फाइव की बात करते हैं, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट रूल्स की बात करते हैं जो आपको नरेशन के अंदर पता होना चाहिए। डियर फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ये भी आपको पता होना चाहिए किस तरीके से ऐसी कंडीशन को आप लिखें जिसके अंदर आप मॉडल की बात करें या किसी और टेंस की बात करें। देखो यहाँ पे कंडीशन मैं आपको बता रहा हूँ, अगर कभी भी देखो यहाँ पे बात करें, अगर एक सेंटेंस के अंदर if there is no subject in a sentence then say then says doesn't get change into said. अगर किसी भी सेंटेंस के अंदर डायरेक्ट के अंदर वहां पे सब्जेक्ट प्रेजेंट नहीं है रिपोर्टिंग वर्ब के अंदर, तो वहां पे सेज जो होता है वो कभी भी किसके अंदर चेंज नहीं होता है, वो कभी भी यहाँ पे चेंज नहीं होता है। यानी if there is no subject in a sentence then say does not get change into sentence. देखो इस बात को आप अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करें। If there is no subject in a sentence then says doesn't get change into said. देखो Ram says I didn't come today, तो देखो यहाँ पे राम सेज, यहाँ पे एक्चुअली बात करें, यहाँ पे सब्जेक्ट की बात नहीं, ऑब्जेक्ट अगर नहीं है, देखो यहाँ पे ऑब्जेक्ट की बात है, एक बात यहाँ पे रखें, सब्जेक्ट की बात नहीं करें, पार्डन, एक्चुअली थोड़ा सा स्लाइड के ऊपर मैं फोकस कर रहा था। देखो यहाँ पे एक बात याद रखें सही तरीके से कि अगर किसी, देखो इसको ऑब्जेक्ट लिख लें, ओ लिख लें, यहाँ पे मैं ओ लिख रहा हूँ, अगर किसी सेंटेंस के अंदर अगर ऑब्जेक्ट प्रेजेंट नहीं है, स्लाइड के अंदर मिसटाइप हो गया है, तो उसके अंदर आप क्या यूज करते हैं, कोई भी यहाँ पे सेज टू को कन्वर्ट करके सेड के अंदर कन्वर्ट नहीं करते। जैसे Ram says I didn't come today, Ram के बाद यहाँ पे सब्जेक्ट है, लेकिन सेज किसको कह रहा है, ऑब्जेक्ट का हमें यहाँ पे अता पता नहीं है, तो इस कंडीशन के अंदर आप से को सेड के अंदर कन्वर्ट नहीं करते हैं। Ram says I didn't come today, यानी ये ऐसा ही रहेगा। तो आप बोलोगे Ram says that he did not come today, he did not come today, इस तरीके से आप इसका यूज करें। उसके बाद है राकेश सेड, राकेश सेड के बाद यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट किसको कह रहा है ये भी पता नहीं है, तो Rakesh said I will not go to college tomorrow. इस तरीके से यहाँ पे आप क्या बताओगे, राकेश सेड that, यहाँ पे he would not go to college tomorrow. अब यहाँ पे वुड कैसे आया, आप पार्ट फोर को ना भूलें, वहां पे मैंने आपको बताया था अगर रिपोर्ट आपकी किसके अंदर है, पास्ट के अंदर है, तो आपको तब टाइम चार्ट और टेंस चार्ट का यूज करना है। I hope dear friend आपकी कंफ्यूजन ये क्लियर हो गई। उसके बाद सेकंड पॉइंट की बात करते हैं। देखो कभी भी आपको वहां पे एक्सक्लेमेटिव सेंटेंस की भी यहाँ पे डायरेक्ट को इनडायरेक्ट के अंदर कहने को कहा जाता है, बदलने को कहा जाता है, तो वहां पे आप इन बातों का भी अच्छे तरीके से ध्यान रखें कि किस तरीके से आपको एक्सक्लेमेटिव के अंदर, यानी आपके अगर आपको एक्सक्लेमेटिव सेंटेंस हैं उनको आप किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं, तो इसको भी आप अच्छे तरीके से, अ, समझने की कोशिश करें। देखो यहाँ पे इनको एम्फेटिक सेंटेंस भी कहा जाता है। देखो यहाँ पे इन एक्सक्लेमेटिव या इंपरेटिव सेंटेंस की बात करें तो वहाँ पे आप क्या करते हैं, सेड टू को चेंज नहीं करते हैं, और अगर करते भी हैं तो उसको एक्सक्लेम्ड के अंदर चेंज करते हैं, रिस्पेक्टेड के अंदर चेंज करते हैं, ऑर्डर के अंदर चेंज करते हैं, फॉरबेड के अंदर चेंज करते हैं, सुजेस्टेड के अंदर चेंज करते हैं। कैसे, जो सेंटेंस आपको वो सेंस मिलता है, यानी जिसके अंदर आपको आदेश यानी ऑर्डर की बात करें, यानी डायरेक्शन या कमांड की बात करें, फिर रिक्वेस्ट की बात करें, सुजेशन की बात करें, एडवाइस की बात करें, तो उसको इनडायरेक्ट नरेशन के अंदर आप उसको इस तरीके से ही लिखते हैं। कैसे, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो यहाँ पे तीन कंडीशन ज़्यादातर होती हैं। देखो जॉय की कंडीशन होती है, सरप्राइज की कंडीशन होती है, और सॉरो यानी दुख की कंडीशन होती है। आप जैसे ही सेंटेंस को अगर रीड करें और वहां पे आपको दिख रहा है कि आपको यहाँ पे एक रिक्वेस्ट की सेंस मिल रही है, आपको यहाँ पे ऑर्डर की सेंस मिल रही है, डायरेक्शन या कमांड की सेंस मिल रही है, या सुजेशन या एडवाइस की में आपको सेंस मिल रही है, उसी तरीके से यहाँ पे आप इनका यूज़ करें। देखो जॉय वाले वर्ड अगर आपको लिखें तो आपको यहाँ पे हुर्रा जैसे दिख सकता है, आप यहाँ पे वाव यूज़ कर सकते हो, ब्रावो यूज़ कर सकते हो, ग्रेट। और अगर आप सरप्राइज, जिसके अंदर आपको एक आश्चर्य होता है, एक सरप्राइज मिलता है, ओह What, oh my God, really, इस तरीके से बात करते हैं। या फिर एक दुख की कंडीशन की बात करें, शिट मैं फेल हो गया, शिट मेरा मेरिट लिस्ट के अंदर नाम नहीं आया, अलास ओ गॉड क्या हो गया, इतनी मेहनत करी थी लेकिन मेहनत सही तरीके से नहीं करी थी, बात यह है। तो इस तरीके से भी आप इनका यूज़ कर सकते हैं। देखो एग्जाम्पल दिखाता हूँ मैं आपको कैसे। देखो इन एक्सक्लेमेटिव मैंने आपको बताया कि सेट टू को चेंज करके आप एक्सक्लेम्ड के अंदर यूज़ कर सकते हैं, रिस्पेक्टेड के अंदर कन्वर्ट सकते हैं, आप रिक्वेस्टेड के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑर्डर के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, फॉरबेड या सुजेशन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी सुजेस्टेड के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे Suraj said to her, example देखें, ग्रेट, तो यहाँ पे एक जॉय वाली कंडीशन को बता रहा है, एक हैप्पीनेस खुशी वाली कंडीशन को बता रहा है। Suraj said to her great, you have done it very nicely, कि आपने ये बहुत ही अच्छे तरीके से किया है, you have done it very nicely. तो देखो यहाँ पे अगर इसको आपको इनडायरेक्ट बनाना है तो आप क्या बोलोगे, सूरज एक्सक्लेम्ड हर, क्या बोलोगे, Suraj exclaimed her with joy, किसके साथ, बड़ी खुशी के साथ सूरज ने कहा, आ, किसको कहा, आ, उस लड़की को कहा, Suraj exclaimed her with joy that she had done it very nicely. अब यहाँ पे रिपोर्ट अगर पास्ट के अंदर है तो डेफिनेटली आपको टेंस चार्ट और टाइम चार्ट का भी यूज करना है। सेकंड एग्जांपल देखते हैं, she said to Gopal what have you become an IAS officer, क्या आप एक आईएएस ऑफिसर बन गए हैं क्या। तो देखो यहाँ पे एक सरप्राइज की कंडीशन दिखा रहे हैं, यानी उसको तो विश्वास नहीं था, उस लड़की को विश्वास नहीं था कि गोपाल एक आईएएस ऑफिसर बन सकता है, लेकिन वो बन गया तो उसको एक आश्चर्य हुआ, सरप्राइज मिला। तो उस कंडीशन के अंदर आप ऐसे कह सकते हैं, she exclaimed Gopal that, किसके साथ, एक सरप्राइज के साथ, she exclaimed Gopal with surprise, किसके साथ, एक सरप्राइज के साथ, that he had become an IAS officer, कि वो क्या बन गया है, that he had become an IAS officer. ये यहाँ पे ही हैड बिकम क्यों होगा, क्योंकि आपको टेंस चार्ट और टाइम चार्ट का रूल आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद थर्ड एग्जांपल देखते हैं, Krishna said to father oh God he met with an accident, उसका एक एक्सीडेंट हो गया। तो देखो यहाँ पे ओ गॉड ये एक सौरव वाली कंडीशन, एक दुखी वाली कंडीशन को बता रहा है। तो तब आप वहां पे कैसे बनाएंगे, Krishna exclaimed father with sorrow that he had met with an accident. तो इस तरीके से यहाँ पे आप सोरो वाली कंडीशन को भी बताते हैं। उसके बाद डिफरेंट और एक मेन पॉइंट्स की बात करते हैं, पॉइंट नंबर थर्ड की बात करते हैं। अब यहाँ पे हम ऑपरेटिव सेंटेंस की बात करते हैं। डिफरेंट ऑपरेटिव सेंटेंस क्या होते हैं, जिनके अंदर आप गुड विशेस की बात करते हैं, प्रेयर्स की बात करते हैं, ग्रीटिंग्स की बात करते हैं, उन्हें हम किसके अंदर बात करते हैं, जिसके अंदर आप डिजायर को, अपने डिजायर को बताते हैं, उसको हम ऑपरेटिव सेंटेंस के अंदर रखते हैं, यानी उन्हें ऑपरेटिव सेंटेंस कहते हैं। यानी जिसके अंदर आप कोई गुड विश दे रहे हो, यानी रिपोर्टिंग वर्ब के अगर कोई गुड विश है तो उसको आप किसके अंदर यूज करेंगे, उसको विश्ड के अंदर कन्वर्ट करेंगे। देखो उसके अंदर आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर वो प्रार्थना कर रहा है तो आप वहां पे प्रेड का यूज करेंगे। मैं एग्जांपल आपको दे रहा हूं, जैसे she said to Rahim may God bless you, उसने रहीम को कहा कि भगवान आपको, अ, मीन्स क्या करे, आशीर्वाद दे, मे गॉड ब्लेस यू। तो देखो यहाँ पे ये यहाँ पे एक ऑप्टेटिव सेंटेंस है, तो यहाँ पे आपको पता लग रहा है कि ये यहाँ पे विश कर रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा, she wished रहीम, क्योंकि रिपोर्ट पास्ट के अंदर है, तो she wished Rahim that God bless him, इस तरीके से आप कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पे मैं आपको एक और कंडीशन बता रहा हूँ। देखो एक एग्जाम्पल यहाँ पे सुने मेरे से, she said to Sita, she said to Sita may God bless you with a son, यानी may God bless with you with a son, mean may God bless you with a son. She said to Sita may God bless with you with a son, यानी आपको भगवान एक लड़का दे। इस तरीके से वहां पे शी किसको कह रही है, वो लड़की सीता को कह रही है, उन्हें यहाँ पे प्रार्थना कर रही है। तो वहां पे आप क्या बोलोगे, she prayed that God might bless Sita with a son. अब मे क्यों लगा, मे को आपके माइट के अंदर कैसे कन्वर्ट होता है आप टेंस चार्ट के अंदर देख लें, टाइम चार्ट के अंदर देख लें। उसके बाद चलो एक और एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं यहाँ पे, she said God grant you success, और आप सभी के लिए भी मैं यहाँ पे कह रहा हूँ, अ, कि may God grant you success, आपको कामयाबी मिले आपके मिशन के अंदर। She said God grant you success, तो देखो यहाँ पे she prayed, उसने भगवान से प्रार्थना करी कि आपको कामयाबी मिले। She prayed that God might grant me success. तो इस तरीके से आप इसका यूज करें। यहाँ माइट के साथ आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, और आप सभी को पता है कि मॉडल के बाद हमेशा आप my-, uh, first form of verb he use करते हैं। उसके बाद डिफरेंट आई होप इस तरीके से आप good morning, good evening, good day का भी यूज़ कर सकते हैं, और इस तरीके से भी आप इसका यूज़ करें, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। देखो यहाँ पे एक बात याद करें, सब्जेक्ट की तरह आप एक सेंटेंस के अंदर जिस तरीके से एक सब्जेक्ट चेंज होता है ना, उसी तरीके से यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट भी चेंज होता है। जैसे prime minister said to people I will give you an employment, यानी प्राइम मिनिस्टर जो पीएम है वो लोगों को कहते हैं कि मैं आपको रोजगार दूंगा, एम्प्लॉयमेंट दूंगा। इसका आपको इनडायरेक्ट बनाना है तो prime minister told people, said to को आपको टोल्ड के अंदर कन्वर्ट करेंगे दैट। उसके बाद टाइम चार्ट, टेंस चार्ट का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, तो इसका यूज करें। ही वुड गिव देम, देखो यहाँ पे यू क्या था, यहाँ पे एक बात देखें, यू यहाँ पे क्या था, ऑब्जेक्ट था, यानी यहाँ पे पीपल था, और पीपल को हमने ऑब्जेक्ट की कैटेगरी के अंदर रखा, तो पीपल की जगह पे हमने यहाँ पे देम का यूज किया, आप देख सकते हैं देम का हमने यहाँ पे यूज किया, तो ये यहाँ पे ऑब्जेक्ट भी चेंज होता है। जिस तरीके से आप सब्जेक्ट का यूज करते हैं उसी तरीके से आप ऑब्जेक्ट को भी कन्वर्ट कर सकते हैं। Prime minister told people that he would give them an employment, उन लोगों को वो रोजगार देंगे। उसके बाद पॉइंट फाइव की बात करते हैं डियर फ्रेंड, यहाँ पे यूनिवर्सल ट्रूथ की बात हो रही है। जी हाँ डियर फ्रेंड, यहाँ पे किसकी बात हो रही है, यूनिवर्सल ट्रूथ की बात हो रही है। तो यूनिवर्सल ट्रूथ के अंदर भी आप इसकी बात करते हैं। देखो यहाँ पे जब भी आप यूनिवर्सल ट्रूथ की बात करते हैं, देखो यहाँ पे Suraj said to Sangeeta the sun sets in the west, यानी यूनिवर्सल ट्रूथ के अंदर कोई भी चेंज नहीं कर सकते आप, जैसे का है वैसा ही है, बस इन्वर्टेड कॉमास के हटा के आप दैट का यूज करें।
Suraj told Sangeeta that the sun sets in the west. इसके अंदर आपको और भी कोई भी कंडीशन को याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे पॉइंट सिक्स की बात करते हैं। देखो पास्ट टेंस के अंदर अगर यहाँ पे पास्ट Perfect Continuous Tense है तो वहाँ पे ये किसके अंदर कन्वर्ट होगा, Present Perfect Continuous Tense के अंदर कन्वर्ट होगा। ये यहाँ पे पास्ट Perfect Continuous Tense के अंदर ही रहेगा। यानी अगर यहाँ पे बात हो रही है पास्ट Perfect Continuous Tense की बात हो रही है तो इसके अंदर आप नो चेंज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पीपीसीटी का मतलब लिखा है कि पास्ट Perfect Continuous Tense जैसा है वैसा का वैसा ही कन्वर्ट होगा। हैड है तो हैड लगेगा, हैड बीन है तो हैड बीन लगेगा। लेकिन अगर आप पास्ट टेंस के अंदर अगर आपकी रिपोर्टिंग स्पीच है और रिपोर्टेड स्पीच के अंदर आप रूटीन की बात कर रहे हैं या हैबिट की बात करें या किसी ईडियम की बात करें तो उसके अंदर भी आपको चेंज नहीं कर सकते। और उसकी तरीके से अगर कोई पास्ट टेंस के अंदर आपकी रिपोर्टिंग स्पीच है, रिपोर्टिंग वर्ब है, और अगर एक टाइम के अंदर कोई दो इवेंट एक साथ हो रहे हैं तो उसके साथ भी आप कभी भी कोई चेंज नहीं करते। एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं, यहाँ पे एग्जाम्पल देखें। She said to Sandeep, उसने संदीप को कहा, I was waiting for Pooja, मैं पूजा का इंतजार कर रही थी। तो देखो यहाँ पे देख लें आप एक बार, she told Sandeep that she had been waiting for Pooja. देखो यहाँ पे, यहाँ पे किसकी बात हो रही है, यहाँ पे कंटिन्यूस टेंस की बात हो रही है, तो उसके अंदर आप यहाँ पे किसके अंदर बात करते हैं, यहाँ पे इसको हैड बीन वेटिंग फॉर, आपने यहाँ पे Present Perfect Continuous Tense के अंदर ही इसको क्या किया, कन्वर्ट करा। उसके बाद she said I take shower या बाथ एवरी डे, तो she told that she takes shower या bath every day. He said as soon as, तो यहाँ पे एक ईडियम की तरह यूज हो रहा है, एक फ्रेज की तरह यूज हो रहा है। He said as soon as I reach the airport aeroplane took off, तो यहाँ से यानी एरोप्लेन ने अपनी उड़ान भर ली। तो इसके अंदर भी आप देखें, he said that as soon as, यहाँ पे इसके अंदर कोई चेंज नहीं होता, इन्वर्टेड कॉमास को हटा के सिर्फ आपको वहां पे दैट का यूज करना है और कोई भी आपके लिए टिपिकल टास्क नहीं है यहाँ पे। He said that as soon as he reach the airport an aeroplane took off. Inverted commas को हटा के मैंने एन एरोप्लेन का यूज किया क्योंकि आपको पता है मॉडल यानी आर्टिकल आपने पढ़ा होगा तो उसके अंदर आप यूज करें। तो आर्टिकल को भी हम बहुत जल्दी फिनिश करने वाले हैं, लेकिन ये जो स्कोरिंग टॉपिक है उनको हम पहले कवर करते हैं। अब पॉइंट सेवन के अंदर देखते हैं। डियर फ्रेंड, ये भी आप सभी के लिए, अ, ज़रूरी है। देखो जिस तरीके से आपको यहाँ पे बात करें, जैसे सेंटेंस समझने की कोशिश करते हैं, सेंटेंस से समझने की कोशिश करते हैं और आप सभी ध्यान दें। देखो यहाँ पे she said to me sir I want to go to now. देखो यहाँ पे किसी सेंटेंस के अंदर अगर आपको वहाँ पे सर बताया गया हो तो उसको कैसे चेंज करें। यहाँ पे अगर आप किसी नरेशन के अंदर, डायरेक्ट नरेशन के अंदर आपको सर दिख रहा है, उसका अगर आपको इनडायरेक्ट बदलना है तो सर को आप किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, रिस्पेक्टफुली के अंदर कन्वर्ट करेंगे।
She said to me sir I want to go to now. फिर चाहे वो मैम क्यों ना हो, चाहे मैम हो वो सर हो, तो आप इसको अंदर रिस्पेक्टफुली के अंदर कन्वर्ट करेंगे। आप बनाएँगे she told me respectfully, she told me respectfully. तो यहाँ पे देखो सर को आप किसके अंदर चेंज कर रहे हैं, रिस्पेक्टफुली। उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास की जगह आप दैट का यूज करेंगे। उसके बाद she wanted to go, uh, to then, she wanted to go to then, क्योंकि नाउ किसके अंदर चेंज होता है, देन के अंदर चेंज होता है। टेबल आई होप आपने बना दिया होगा उस तरीके से। उसके बाद दूसरी कंडीशन की बात करते हैं, कंडीशन 8 की बात करते हैं। जैसे यहाँ पे अगर किसी सेंटेंस के अंदर आपको दिखे, जैसे नो दिखे, he said to me no I have not done my work. तो देखो यहाँ पे आपको नो दिख रहा है, तो उसको आप किस तरीके से इनडायरेक्ट के अंदर बदलें वो बढ़ाने जा रहा हूँ मैं, वो आपको मैं ट्रिक बता रहा हूँ। जब भी किसी सेंटेंस के अंदर डायरेक्ट के अंदर आपको नो लिखा हो, उसको आप इनडायरेक्ट बनाएँ तो कंडीशन आप वहाँ पे नो को कन्वर्ट करके इन द नेगेटिव बना दें। Suraj told him in the negative that he had not done this work. Suresh told him in the negative that he had not done his work. देखो यहाँ पे सेड टू हिम की जगह आपने टोल्ड का यूज किया, क्यों, रिपोर्ट पास्ट में थी और हमने यहाँ पे पास्ट का यूज करा। नो की जगह पे ने आप यहाँ पे क्या यूज किया, नो की जगह पे आपने इन द नेगेटिव यहाँ पे यूज किया। उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आपने दैट का यूज किया। आई हैव नॉट की जगह आपने आई यहाँ पे फर्स्ट पर्सन था, first person according to subject change होता, सब्जेक्ट सुरेश था, हमने यहाँ पे ही का यूज किया सुरेश की जगह, और हैव नॉट की जगह पे आप हैड नॉट का यूज करेंगे और डन हिज वर्क, इस तरीके से आप बात करें। माई वर्क की जगह पे हिज वर्क का आप यूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पॉइंट नाइन की बात करते हैं, जिस तरीके से नो है उसी तरीके से अगर यहाँ पे यस हो तो उस तरीके से भी आप यहाँ पे बात कर सकते हैं और उस तरीके से आप यहाँ पे इन द पॉजिटिव यूज करेंगे। दूसरा आपको यहाँ पे कोई भी ज़्यादा रूल नहीं है। They said to me yes we will definitely share your video. तो यहाँ पे अगर इसका आपको इनडायरेक्ट नरेशन बनाना हो तो आप बोलेंगे they told me in the positive that they will definitely share my video. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे रूल सेम रहेगा, यहाँ पे इन द नेगेटिव यूज करें तो यहाँ पे इन द पॉजिटिव यूज करेंगे, दे यूज करेंगे। और उसके बाद आप अगर रिपोर्ट, उसके बाद विल के अंदर they would definitely share my video. तो देखो यहाँ पे विल की जगह पे आप वुड का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप दे की जगह आप थोड़ी सी मिस्टेक होगी टाइपिंग, तो यहाँ पे आप वुड का यूज करें, दे वुड आएगा, they would share my video. किस तरीके से वुड आएगा, क्योंकि रिपोर्ट वहाँ पे पास्ट में थी और यहाँ पे विल नहीं आएगा, तो एक बार इसको आप करेक्ट कर दें, इसके अंदर क्या आएगा, वुड आएगा। टाइपिंग के अंदर डिफरेंट मिस्टेक हो जाती है, इतनी, अ, सौ सौ स्लाइडें एक वीडियो के लिए बनानी पड़ती हैं, तो इसका आप ध्यान रखें। उसके बाद डिफरेंट यहाँ पे पॉइंट टेन की बात करते हैं। देखो कभी ऐसे सेंटेंस आपको मिले जिसके अंदर आपको ऐसा दिखे, she said you are very intelligent, she said you are very intelligent, तो इसका आप कैसे बनाएँ, she said that he was very intelligent. तो देखो यहाँ पे आपके पास कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है और ऑब्जेक्ट जब नहीं होता तो अब आप वहाँ पे ही का यूज करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया और एक बार फिर से अभी बता रहा हूँ कि जब भी किसी सेंटेंस के अंदर डायरेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट नहीं दिया हो तो वहाँ पे अगर आपको ऐसे सेंटेंस दिए हों तो उसके आप if object is not clear, अगर ऑब्जेक्ट वहाँ पे क्लियर नहीं है तो आपको हमेशा ही का यूज करना है।
एक बात याद रखें, चाहे वो फिर किसी की भी बात हो, क्योंकि आप तो जानते ही नहीं है कि किसके बारे में, लड़का है लड़की है, थर्ड पर्सन है, किसी के बारे में नहीं, तो तब वहाँ पे आप ही का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद डियर फ्रेंड यहाँ पे सभी के लिए एक्सरसाइज जो मैंने पार्ट फोर के अंदर दी थी उसके आंसर आप सभी के लिए हैं, और इसी तरीके से आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें और आपको देखें, और अगर आपको यहाँ पे अभी भी समझ नहीं आ रही है एक बार आप मुझे बताएँ। उसके बाद डियर फ्रेंड आपको यहाँ पे मैं एक बार बता दूँ, एक छोटा सा कंसेप्ट अभी आपका छूट रहा है, लेकिन मैं आपको उसके नोट्स शेयर कर दूंगा लेट वाले के, किस तरीके से आप सेंटेंस का कन्वर्ट करते हैं। देखो यहाँ पे अगर मैं आपको एक बात बता दूं, यानी जब भी कोई लेट से कोई वर्ड शुरू होता है, यानी इंपरेटिव के अंदर ही आता है, तो उसके अंदर आप सुजेस्टेड का यूज़ करते हैं। जैसे अगर आपको मैं एग्जांपल दे लूँ, देखो आप लिखते रहे मेरे साथ, she said to me let us go to market, she said to me let us go to market, she said to के मी के बाद आप इन्वर्टेड कॉमास के अंदर रखें, तो देखो let us go to market, इसको आपको किसके अंदर कन्वर्ट करना है, इनडायरेक्ट के अंदर, तो इसका इनडायरेक्ट बनेगा she suggested, यानी यहाँ पे आपको लेट से कोई अर्थ यहाँ पे निकलता है तो वो निकलता है सुझाव वाला, यानी सुजेशन वाला या फिर प्रपोजल वाला, तो इसीलिए यहाँ पे आप सुजेस्टेड का यूज करें या फिर प्रपोज्ड का यूज करें। She said to me let us go to market, इसका इनडायरेक्ट बनेगा एक ऐसे, she suggested to me are to go to market, ऐसे भी बन सकता है। या आपको जैसे मैंने पढ़ाया she suggested to me, यानी she suggested to me that we should go to market, we should go to market, इस तरीके से आप इसका कन्वर्जन कर सकते हैं। He said to me let us purchase this house, वो वहां पे प्रपोजल आपको दे रहा है, तो इसको आप बता सकते हैं he propose to me to purchase that house, यानी this that में कन्वर्ट होगा, टाइम चार्ट और टेंस चार्ट का यूज करें। I hope dear friend आपको इस तरीके से समझ आ गई होगी, और उसके बाद अगर नहीं आई तो इसके ऊपर भी आपके लिए मैं एक छोटा सा वीडियो लाऊंगा, ये लेक्चर लाऊंगा, जिसके अंदर आपको ये वाला कंसेप्ट भी आपका क्लियर होगा। डियर फ्रेंड अभी तक हमने हर एक सेंटेंस के अंदर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नरेशन का कन्वर्जन सीखा होगा। आप किसी भी एग्जाम के अंदर देख लें, पेपर देख लें, आपको वहां पे मैं क्वेश्चन शेयर करने वाला हूं Telegram ग्रुप के अंदर, जो आपके इंस्पेक्टर एग्जाम अभी जो पहले हुआ उसके अंदर पूछा गया था, और इसी रूल के मुताबिक भी आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। So thank you very much. आप सभी से अच्छा लगा। आज आपकी लेक्चर बहुत लंबी होगी, लेकिन इस लेक्चर से हमने अपने एक अच्छे टॉपिक को, नरेशन को फिनिश करा। So thank you very much. और अभी हम बात करेंगे, फिर उसके बाद टेस्ट सीरीज की बात करेंगे, जिसके अंदर हम इनको दोबारा से रिवाइज करेंगे। So thank you very much dear friend. आप देख रहे हैं एक दिन के अंदर दो क्लासेस ही नहीं लेता हूँ मैं, बल्कि मैं अपनी दूसरी क्लासेस को भी लेता हूँ। मैं अनअकैडमी के ऊपर भी पढ़ाता हूँ, तो वहाँ पे भी क्लासेस लेनी पड़ती हैं। उसके बाद अगर आपने पर्सनल बात करूँ, मेरा अपना भी Youtube Channel है और आप एक बार ब्राइट आविष्कार करके सर्च कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको पूरी लेक्चर्स मिलेंगी और डेढ़ सौ से दो सौ लेक्चर भी आपको मिल सकती है और मिलेंगी भी। So thank you for your participation. हमने part first, second, third, fourth, fifth और हर एक बेसिक रूल को कवर करा। डियर फ्रेंड, इसकी वीडियो, स्लाइड्स की PDF मैं शेयर कर रहा हूँ। I hope आप तक यही शाम तक या आठ नौ बजे तक पहुंच ही आएगी। So thank you very much. अगर आपको सच में वीडियो अच्छी लगी है, डेफिनेटली अगर आपको लगता है कि सर हमारे लिए एफर्ट करते हैं, आप ज़रूर अपना फीडबैक आप कमेंट सेक्शन के अंदर रखें, ताकि मुझे अच्छा लगे। और मुझे डेफिनेटली अच्छा लगता है, क्योंकि अगर आप कोई ले कोई इतना एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे लगातार, देखो आपकी एनर्जी, शायद आपका मूड ऑफ हो गया होगा, लेकिन मेरा मूड अभी भी ऑफ नहीं हुआ। जिस स्पीड के साथ, जिस एनर्जी के साथ मैंने आपकी वीडियो, आपकी लेक्चर शुरू करी थी, उसी स्पीड के साथ आपकी लेक्चर को भी मैं एंड कर रहा हूँ। So dear friend, respect is commanded not demanded. इज्जत कमाई जाती है, मांगी नहीं जाती है। एक बार आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आपको ये लेक्चर, अगर आपने नोट्स भी साथ साथ बनाए हैं तो कैसी लगी आप सभी को ये लेक्चर, और क्या आपको एक ट्रिकी वे में जो नरेशन है आपके वो सॉल्व हुए या नहीं हुए। So thank you very much. मैं आपको इसके ऊपर आपके लिए कुछ एक्सरसाइज भेज रहा हूँ Telegram ग्रुप के अंदर, आप उसको सॉल्व करें, ज़रूर सॉल्व करें। उसके बाद मैं आपको आंसर भी उसके भेजूंगा ताकि आपको एक हेल्प भी मिल जाए। So thank you very much for your cooperation. ज़रूर आप लाइक करें और सब्सक्राइब भी कर दें इस चैनल को, और ब्राइट आविष्कार चैनल के ऊपर भी आप एक बार जाएं ताकि आपको वहाँ पे 200 से 300 लेक्चर छोटे छोटे टॉपिक भी, भी आपको मिल जाएंगे। So thank you very much, have a good luck ahead, wishing you very happy.